पहला पॉडकास्ट भी आपके साथ ही सर किया था मैंने। अभी पॉडकास्ट भी सही चल रहा है, लाइक पॉडकास्ट में भी अभी ट्रैक्शन मिलना स्टार्ट हो गया, तो आपको वापस शो में बुला के मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। और ये जो टॉपिक अभी चल रहा था इसका एक्सप्लेनेशन मेरे को नहीं लगता इंडिया में आपसे बेटर, लाइक क्रिप्टो कम्युनिटी में एटलीस्ट आपसे बेटर कोई नहीं दे पाएगा। और यहाँ पे लोग है ना दोनों साइड लेके चल रहे हैं, लाइक कुछ लोग तो इसको मीम समझ रहे हैं कि ये तो मीम है यार, वन मिलियन डॉलर कैसे जाएगा 90 डेज में। और वैसे तो रियलिस्टिकली पॉसिबल अभी इतना जल्दी नहीं लग रहा, बट मेरे हिसाब से जो कॉन्टेक्स्ट पे बात हो रही है वो कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे एक इट मेक्स सेंस कि जिस कॉन्टेक्स्ट पे लोग बात कर, बात कर रहे हैं कि बैंकिंग क्राइसिस आ सकती है, इन्फ्लेशन आ सकता है, ये सब चीज़ें हैं। सो सर मैं आपसे ये जानना चाहूँगा अभी कि रिसेंटली मतलब ये जो बैंक के बेल आउट वगैरह हुए या फिर जो अभी इन्फ्लेशन बढ़ा, तो इसके क्या रीज़न है लाइक, और, और ये किस टाइप से आप इसको देखते हो, लाइक आपके क्या व्यूज ओवरऑल जो अभी सिचुएशन चल रही है यूएस में उसके अराउंड?
हम्म। हितेश, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया मुझे वापस बुलाने के लिए। आ, ये पॉडकास्ट एक ऐसा पॉडकास्ट है जो मेरा फेवरेट पॉडकास्ट है। यहाँ बातचीत करके बहुत मज़ा आता है क्योंकि आ, सवाल बहुत खूबसूरत होते हैं और खूबसूरत सवालों के जब जवाब देने पड़ते हैं तो थोड़ी सी मेहनत लगती है और मेहनत करके मज़ा आता है मुझे।
Thank you sir.
चलिए, ये जो बैंकिंग कोलैप्स हो रहा है और जो उसके बाद बालाजी ने बात कही है और जो और बहुत सारी चीज़ें हो रही है, पहले हम थोड़ा सा इसका कॉन्टेक्स्ट समझ लें। और कॉन्टेक्स्ट समझने के समय में हमें एक चीज़ करनी पड़ेगी, हमें बार-बार ऐसी बातें करने की ज़रूरत नहीं है कि ये 2008 दोबारा हो रहा है या इस तरह के इस तरह के चक्करों में पड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो क्राइसिस होता है, हर क्राइसिस का एक अपना डीएनए होता है।
हम्म।
और इस क्राइसिस को समझने के लिए हम मोटा-मोटा दो चीज़ों को समझ लें कि जो बैंक के क्राइसिस होते हैं या बैंकिंग क्राइसिस होता है वो दो रीजंस के कारण होता है। एक रीजन जो आम जनता को पता है और दूसरा रीजन जो आम जनता कभी सोचती नहीं है।
राइट।
पहला रीजन होता है क्रेडिट क्राइसिस। क्रेडिट क्राइसिस का मतलब है कि बैंक ने किसी को लोन दिया और वो लोन वापस नहीं आया, ये हो गया क्रेडिट क्राइसिस, यानी कि आपने जो भी लोन दिया था वो एनपीए हो गया।
राइट।
तो 2008 में बैंकों ने मॉर्टगेज सेक्टर के अंदर, हाउसिंग सेक्टर के अंदर बैड लोन्स किए थे और एक पॉइंट के बाद आ, बहुत बड़े बैंकिंग प्लेयर्स ने मॉर्टगेज बैक सिक्योरिटीज खरीदनी शुरू कर दी थी, जिसको सीडीएस, कोलेटरलाइज्ड डेट स्वैप्स वगैरह कहते थे। पर वो सारा का सारा मामला क्रेडिट क्राइसिस के कारण पैदा हुआ था।
राइट।
तो जब आ, हुआ ये कि लोगों ने ईएमआई पर डिफॉल्ट करना शुरू कर दिया, तो धीरे धीरे वो क्राइसिस डोमिनो इफेक्ट की तरह एक बैंक टूटा, दूसरा, तीसरा, करते करते वो पूरे सेक्टर के अंदर फैल गया। और जब एक बहुत बड़ा होल आ गया अमेरिका के banking सिस्टम में, जिस होल का साइज था फाइव ट्रिलियन डॉलर।
अच्छा।
हम्म हम्म।
तो फेडरल रिजर्व ने क्या किया, बैंकों के वो जो बैड एसेट थे वो खरीद लिए
ठीक है।
और उनके बदले में उनको फाइव ट्रिलियन डॉलर के बैंक रिजर्व दे दिए।
तो वो पैसा प्रिंट हुआ था उस टाइम पे या फिर क्या हुआ था?
वो ऑफ कोर्स जब सेंट्रल बैंक ने पांच ट्रिलियन दिए तो वो तो प्रिंट ही हुआ था ना, उन्होंने अपनी बैलेंस शीट का साइज बढ़ा दिया।
तो पा-
जो उस समय 900 बिलियन डॉलर था, उस फील्ड उस इवेंट के बाद वो लगभग 5.8 ट्रिलियन डॉलर चला गया कुछ महीनों के अंदर ही।
हम्म हम्म, ओके ओके। हम्म।
ठीक है, उसके बाद वो कोविड के दौरान वो लगभग 9 ट्रिलियन तक चला गया।
ठीक है। हम्म हम्म।
तो इस तरह से क्यू क्यू ई हुई, जिसको मनी प्रिंटिंग भी आप कह सकते हैं।
राइट।
मैं सोच रहा था कि आ, क्या जो नेक्स्ट क्राइसिस आएगा वो क्रेडिट क्राइसिस ही होगा। और जब मुझे नजर आ रहा था कि बड़े-बड़े बैंकों के बैंक रिजर्व्स और कैपिटल एडिक्वेसी नॉर्म जब हेल्दी हो रहे हैं तो क्रेडिट क्राइसिस तो नहीं हो सकता, तो नेक्स्ट क्राइसिस कहां से आएगा ये मुझे समझ में नहीं आ रहा था।
हम्म। हम्म।
बट जब पिछले साल फेडरल रिजर्व ने इन्फ्लेशन को रोकने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाने शुरू किए
अच्छा।
तो मामला गड़बड़ होना शुरू हो गया। आप 0.25 से रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाना शुरू करते हैं और आप 4.75 तक ले जाते हैं, यानी कि आपने साढ़े चार परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा दिया एक साल के अंदर।
हम्म। राइट।
अब इससे हुआ क्या? इससे जो हुआ वो किसी ने सोचा नहीं था, और ये इतना बड़ा कायाकल्प था हमारी मॉनेटरी कोलैप्स थिंकिंग के लिए जो मीडिया के अंदर भी नहीं आया।
हम्म।
मतलब अगर बैंकिंग क्राइसिस दो किस्म का होता है, जिसमें 99% क्रेडिट क्राइसिस होता है और 1% इंटरेस्ट क्राइसिस होता है, उस 1% की किसी ने बात ही नहीं की।
राइट।
अब मैं बताता हूं ये कैसे हुआ। मैं आपको उदाहरण देता हूं सिलिकॉन वैली बैंक की।
हम्म।
बैंक क्या करता है? <clears throat> बैंक को जो डिपॉजिट आते हैं वो डिपॉजिट से वो तो यहाँ लोन देता है जिससे उसको इनकम आती है, पर अगर वो ज्यादा लोन ना दे पाए तो वो उन एसेट्स का क्या करता है?
लोन देता है। हम्म। हम्म। राइट। हम्म।
वो उन एसेट्स को फेडरल रिजर्व के को देके वो उनसे सिक्योरिटीज खरीद लेता है।
अच्छा।
जो सिक्योरिटीज होती हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं, वो आपको इंटरेस्ट रेट नहीं देती,
अच्छा।
वो आपको डिस्काउंट कूपन देती हैं। यानी कि अगर सौ रुपए की चीज है और दो रुपए का डिस्काउंट है तो आपको 98 रुपीज में वो चीज खरीदनी है, तो उसका अगर मैच्योरिटी पीरियड दो, दो साल है तो दो साल बाद आपको सौ रुपए वापस मिल जाएंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी है, because central bank है।
अच्छा। हम्म। तो इसमें यूएस की ट्रेजरी और इस ये चीज अलग होती है कि सेम ही होती है?
यूएस की ट्रेज़री बिल बिल जो होता है।
बेसिकली बेसिकली ये जो फेडरल रिजर्व की दो डिपार्टमेंट्स होते हैं, जो ट्रेजरी होता है वो गवर्नमेंट डिपार्ट होता है, डिपार्टमेंट होता है जिससे जिसमें सारी इनकम जाती है,
अच्छा। हुँ।
जितना टैक्स रेवेन्यू आता है सारा इन उसमें जाता है, ट्रेजरी में जाता है।
हुँ, ठीक है।
तो फेडरल रिजर्व उससे अलग है। फेडरल reserve
क्योंकि ट्रेज़री बिल में तो सिर्फ फ़ायदा होता है ना, जैसे अभी इंक्री- अ, वो हाइक हो रही है इंटरेस्ट की, तो जो लोगों ने ट्रेज़री बिल लिए हुए शॉर्ट डेटेड, तो उनको तो यील्ड जनरेट हो रहा है 4% 5% के आसपास।
yes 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 but in treasury bills का जो मेजर परचेजर है वो सेंट्रल बैंक, सेंट्रल बैंक होता है, फेड होता है।
अच्छा, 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 ओके। हम्म, हम्म।
ओके, तो 2008 में जो मॉर्टगेज बैक्ड सिक्योरिटीज थी जो सेंट्रल बैंक ने खरीदी हुई थी, उनके ऊपर 1.65 कूपन रेट था
हम्म। अच्छा।
15 साल के लिए, यानी कि एक एक साल का 1.65 को 15 से मल्टीप्लाई कर दो तो ये लगभग 30% के आसपास जाके बैठता है।
तो कूपन रेट मतलब क्या हो गया?
यानी कि
अ,
मतलब कि अगर आपने 70 रुपए की चीज खरीदी तो 15 साल बाद आपको 100 रुपए ऑटोमेटिकली मिल जाएँगे,
हम्म। अच्छा, ओके, ओके। हम्म।
यानी कि आपको होल्ड करना है मैच्योरिटी तक।
हम्म। और ये लॉन्ग टर्म होते हैं, लंबे पीरियड के लिए होते हैं ये जो बिल्स होते हैं?
अब ये अलग-अलग किस्म के होते हैं। सिलिकॉन वैली बैंक ने गलती क्या की थी, उसने सिर्फ लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट किया था।
अच्छा। अच्छा, ओके।
अब जब आपको 1.65% मिलना ही मिलना है पर पर एनम और 15 साल के बाद, तो आपको घाटा होने का कोई स्कोप ही नहीं है।
हम्म।
क्लियर? यहां तक तो मामला बहुत, मतलब सिलिकॉन वैली एक ऐसा बैंक था जिसके पास एनपीएस लेस देन 1% थे,
हम्म, राइट। अच्छा।
मतलब जिसके एनपीएस इतने कम हो
नॉन परफॉर्मिंग एसेट उनके पास नहीं थे। हम्म, हाँ यार, ये तो काफी सरप्राइजिंग है, राइट।
तो फिर वो कोलैप्स कैसे कर सकता है? अब हुआ क्या, अब हुआ क्या कि अकाउंट्स के अंदर एक झोल है।
हम्म, सही है। अच्छा।
यूएस अकाउंटिंग के अंदर झोल ये है कि आप जो सिक्योरिटी होती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है, उसको अगर आप हेल्ड टू मैच्योरिटीज को एचटीएम कहते हैं, अगर आपकी अकाउंटिंग स्टेटमेंट में वो एचटीएम लिखा हुआ है तो वो लॉस में नहीं शो होता।
हम्म। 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 अच्छा, अच्छा, ओके।
तो Silicon Valley bank profitable bank था बहुत आराम से।
हम्म, प्रॉफिटेबल है,
तो जिनके पास 250 बिलियन डॉलर के एसेट्स हो, डिपॉजिट्स हो और 120 बिलियन उन्होंने सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट किए हो, वो तो कभी कोलैप्स हो ही नहीं सकता था।
हो ही नहीं सकता, सही है।
अब हुआ ये कि इधर 0.25 से रेट ऑफ इंटरेस्ट पहुंच गया 4.75।
राइट।
जो मार्केट में नई सिक्योरिटीज इशू हो रही थी वो चार, साढ़े चार परसेंट पर इशू हो रही थी।
अच्छा, तो वैसे उनको लॉस हो गया। अच्छा, ओके। हम्म।
नहीं नहीं, अभी सुनो सुनो सुनो, वैसे लॉस नहीं हुआ, सुनते जाओ।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
अब हुआ ये कि जो इनसाइडर्स हैं उनको ये तो पता था चल, चल रहा था कि एक्चुअल अगर आज हमें ये सिक्योरिटी सेल करनी पड़ जाए तो ये लॉस में है।
हम्म।
लॉस में कैसे, मैं बताता हूं। आपने 1.65 रेट पर खरीदा था 15 साल के हिसाब से, आज मार्केट में 4% मिल रहा है तो 2.35 पर ईयर का लॉस है।
राइट। हम्म। हम्म।
उसको आप मल्टीप्लाई कर दो 15 से,
हम्म।
यानी कि आज के तारीख में अगर आपको मार्केट में जाके वो सिक्योरिटी बेचनी पड़े तो 40% का लॉस है।
राइट, हाँ, सही है।
तो 120 बिलियन डॉलर का एसेट जो आपने जिसकी जिस वैल्यू इशू वैल्यू पर खरीदा था, आज उसकी 40% लॉस है।
हम्म। राइट।
तो जब 40-45 बिलियन डॉलर का लॉस हो, अगर आप उसको बुक में शो करना पड़ जाए
हम्म।
तो आपका तो पूरा कैपिटल ही उड़ गया।
हम्म, सही है।
अब हुआ ये कि किसी इनसाइडर ने जब ये बात लोगों को बताई, खासकर बड़े इन्वेस्टर्स को बताई, तो बड़े इन्वेस्टर्स को, को पता था कि अमेरिकन जो बैंकिंग लॉ है उसके अंदर ढाई लाख डॉलर तक का डिपॉजिट इंश्योर्ड होता है,
हम्म। हम्म।
पर इससे ऊपर का डिपॉजिट इंश्योर्ड नहीं होता है। तो सभी बड़े डिपॉजिटर्स ने अपना पैसा निकालना शुरू कर दिया।
राइट। हम्म।
तब आप, अब क्योंकि ये डिमांड डिपॉजिट्स होते हैं, पैसा आप निकाल सकते हैं। अब जब पैसा निकाला तो अब कैश की शॉर्टेज आ गई।
निकाल सकते हैं। हम्म।
अब बैंक को कैसे उस शॉर्टेज को पूरा करना है, उनको अपना एसेट सेल करना पड़ा। एसेट सेल हुआ 40% लॉस पर, तो जैसे ही वो 40% लॉस पर हुआ, अकाउंटिंग स्टेटमेंट में वो लॉस डिक्लेयर हो गया।
हम्म। तो ये जो एसेट सेल हुआ था वो कितने दिन के ड्यूरेशन में हुआ था? लाइक बैंक रन के बाद ही किया या फिर कैसा हुआ?
ऑफ कोर्स बैंक रन जब शुरू हुआ तो उनके जो रिजर्व्स थे, जो कैश रिजर्व्स थे, वो कम होने शुरू हो गए। तो जब कैश रिजर्व कम होने शुरू हो गए तो कैश को आप सप्लांट सप्लीमेंट कैसे करेंगे?
अच्छा।
एसेट्स बेचने पड़ेंगे।
हम्म।
एसेट्स बेच, जब बेचे, बेचने शुरू किए तो लॉस डिक्लेयर होना शुरू हुआ। तो जैसे लॉस डिक्लेयर हुआ तो पता चला कि बैंक एक्चुअली प्रॉफिट में नहीं है, प्रॉफिट वो घाटे में है।
अच्छा।
तो जैसे ही घाटे में हुआ तो सिलिकॉन वैली बैंक के शेयर्स भी डाइव, डाइव डाउन करने शुरू हो गए,
हाँ। हम्म।
एसेट्स भी डाउन, डिपॉजिट भी डाउन और शेयर वैल्यू भी डाउन।
हम्म। शेयर वैल्यू भी डाउन, अच्छा। हम्म।
तो बैंक कोलैप्स कर गया विद इन फ्यू डेज।
हम्म। तो यहाँ पे बैंक रन का मेन मेन रीजन है, राइट? क्योंकि deposit ही खत्म हो गए और और ये- हाँ।
Yes, यस. अब, अब कमाल की बात क्या है, ऐसा ही कुछ Signature Bank, First Republic Bank और सिल्वरगेट में हुआ।
हम्म।
और ऐसे लगभग ऐसे लगभग साठ सत्तर बैंक और हैं जो इसी सिचुएशन में हैं।
तो सबका प्लेबुक सेम है, सबने सिक्योरिटी बाई की थी और वो सिक्योरिटी में अभी लॉस में है।
ये वो सबके साथ देखो, बैंक के पास जो प्रूडेंशियल नॉर्म होते हैं, लाइसेंस जब आप लेते हैं तो आपको दो रेशियोज मेंटेन करनी पड़ती है। एक को कहते हैं सीआरआर, कैश रिजर्व रेशियो, जो चार percent of your total deposits होती है, और दूसरी होती है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, जो बीस परसेंट के आसपास होती है।
हम्म। अच्छा।
वो कम ज्यादा भी हो सकती है पर एवरेज बीस परसेंट होती है।
हम्म।
वो वो होता है जहां पर आपको अपने एसेट्स जो होते हैं वो गवर्नमेंट बॉन्ड्स के अंदर, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर रखने पड़ते हैं।
अच्छा।
ये लॉ है, बैंकिंग लाइसेंस के अंदर ये लीगल फ्रेमवर्क बनाया गया है ताकि कैपिटल एडिक्वेसी रहे।
हम्म। तो बाकी सबके साथ प्रॉब्लम क्यों नहीं हुई फिर जेपी मॉर्गन वगैरह उन अच्छा।
अब उसमें आप ये सुन सुन लो सुन लो।
हम्म,
अब इशू ये है कि सिलिकॉन वैली बैंक एक तो पहले बड़े बैंकों के मुकाबले, जैसे आप जेपी मॉर्गन है, उसके पास ट्रिलियंस ऑफ डॉलर के डिपॉजिट्स हैं।
अच्छा। हम्म।
इनका डिपॉजिट साइज नंबर वन छोटा है। दूसरा इसमें प्रॉब्लम क्या थी, इनके पास small retail investor, retail depositor नहीं था, बहुत कम था।
हम्म। अच्छा, ओके।
इनके पास बड़ा डिपॉजिटर था, तो उसके लिए पैसा निकालना बहुत आसान था।
हम्म।
अब अगर आपको ढाई लाख तक आपको कोई टेंशन नहीं है तो फिर आप पैसा क्यों निकालेंगे? बैंक कोलैप्स भी हो जाए आपका पैसा सेफ है।
राइट।
तो अगर जेपी मॉर्गन के पास 50 मिलियन रिटेल कस्टमर हैं तो उसका पैसा वो बैंक रन हो ही नहीं सकता वहां पर।
हम्म।
बट सिलिकॉन वैली बैंक के पास रिटेल कस्टमर बहुत कम थे,
मतलब हम्म, मतलब कस्टमर यहाँ पे साइज काफी कम थी और लाइक जो कस्टमर का अमाउंट था वो भी साइजेबल था, राइट?
वो बहुत साइजेबल।
कि जैसे उस-
तो इसलिए अगर आपका हजार कस्टमर भी भाग गया तो आपका टेन बिलियन डॉलर उड़ गया।
हम्म, सही है।
तो कुछ गलती सिलिकॉन वैली बैंक की भी थी, बट उनको सपने में भी नहीं पता था कि एक साल में पॉइंट टू फाइव से रेट ऑफ इंटरेस्ट पहुंच जाएगा चार पॉइंट पचहत्तर।
हम्म। तो सर ये कोविड के टाइम में लो- उनको ऐसा आइडिया नहीं लगा कि कोविड की- में जब ये इन्होंने प्रिंट किया था तो बाद में तो कंट्रोल करना ही था, तो लाइक इस टाइप का लाइक कुछ ऐसा डिस्कशन स्टार्ट उस टाइम नहीं हुआ था?
उनको उनको को रादर कोविड के बाद क्या हुआ, 2021 के अंदर स्टार्टअप फंडिंग बहुत बड़े लेवल पर हुई और सिल्वर वैली बैंक ने रूल बनाया था एक स्टार्टअप्स के लिए कि अगर आप अपने अपनी फंडिंग का सारा पैसा हमारे यहाँ डिपॉजिट कराए, कराएंगे तो हम आपको बहुत सस्ते दामों पर इंटरेस्ट देंगे।
अच्छा। अच्छा, ओके।
तो उनके पास बहुत कम समय में बहुत ज्यादा डिपॉजिट आ गया।
हम्म।
Do you know TCS Infosys का पैसा भी वहां है।
अच्छा, मुझे नहीं पता था। <chuckles>
हिंदुस्तान के स्टार्टअप्स का 1 बिलियन डॉलर सिलिकॉन वैली बैंक में है।
अरे बाप रे!
अब प्रॉब्लम क्या हुई कि इसके बाद अब फेड जागा, जब ये हुई घटना तो फेड को लगा कि ये प्रॉब्लम तो बहुत बैंकों के साथ है।
हुँ। राइट।
तो फेड ने क्या किया, 2 ट्रिलियन डॉलर की एक विंडो खोल दी, एक बैक एंड, अ, फंडिंग प्रोग्राम कि आप अपने जो सिक्योरिटीज हैं वो अपने इशू रेट पर विद द एडिशनल जो भी आपका बेनिफिट है वो आप हमें बेच दो और हमसे कैश ले लो।
राइट। अच्छा। ओके, तो सिक्योरिटीज़ बायबैक कर रहे हैं अल्टीमेटली सिक्योरिटीज़ बायबैक ये लोग कर रहे हैं।
एग्जैक्टली। तो जैसे कैश बायबैक होता है वैसे सिक्योरिटीज बायबैक अरेंजमेंट कर दिया, जिसका साइज था 2 ट्रिलियन डॉलर।
ओके। और इसमें सारे बैंक आ गए, जेपी मॉर्गन वगैरह सारे आ गए इसमें।
नहीं, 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 प्रॉब्लम उनकी ये प्रॉब्लम थी छोटे बैंकों की, जिनके पास रिटेल, रिटेलर डिप-, अ, डिपॉजिट्स भी कम है और दूसरे डिपॉजिट्स भी कम है।
अ, छोटे बैंकों की। अच्छा, ओके, ओके, हुँ।
अब क्या हुआ, अब जिसके पास भी 2.5 लाख से ज्यादा का डिपॉजिट था उसने छोटे बैंकों से पैसा निकालना शुरू कर दिया।
हुँ।
उसने वो पैसा या तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में डालना शुरू कर दिया या बड़े बैंकों के अकाउंट में शिफ्ट कर दिया।
राइट।
तो अब छोटे बैंकों को बचाने के लिए, क्योंकि छोटे बैंकों ने एक और कैटेगरी में लोन, अ, लोन दिया हुआ है जो है कॉर्प-, कमर्शियल रियल एस्टेट।
अच्छा, okay.
Commercial real estate 50% value down है, वो एनपीए है।
हुँ।
तो अब फेड ने 2 ट्रिलियन डॉलर की जब विंडो खोली तो उससे क्या हुआ, हर छोटे बैंक का जो बड़ा कस्टमर था वो वहां से भागना शुरू हो गया,
अच्छा।
क्योंकि 2.5 लाख तक तो टेंशन नहीं है, तो 2.5 लाख से ऊपर अगर आपका पैसा छोटे बैंक में पड़ा हुआ है तो आप भागेंगे, और ऊपर से छोटे बैंक की लोन बुक में कमर्शियल रियल एस्टेट ज्यादा है।
हाँ। सही है।
तो वो 2 ट्रिलियन की जो विंडो खोली है, अ, फेड ने, उसका 300 बिलियन डॉलर बैलेंस शीट में ऑलरेडी ऐड हो गया है पिछले एक हफ्ते में।
अच्छा।
विच मींस कि सामने से फेड क्वांटिटेटिव टाइटनिंग करता, कर रहा है और इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहा है और बैक एंड से क्वांटिटेटिव ईजिंग कर रहा है।
ओके, हुँ। तो ये तो थोड़ा-सा हुँ।
अब ये ऐसी हालत है, ये एक ऐसी हालत है कि सांप के मुंह में चुचुंदर जैसी वाली बात हो गई, ना उगले बने ना निगले बने वाली बात है,
हम्म, सही है, फँस गए मतलब ये लोग। <chuckles> हाँ।
फंस गए। अब अगर ये इंटरेस्ट रेट बढ़ाते जाते हैं तो ये क्राइसिस कल को छोटे बैंकों से बड़े बैंकों में भी शिफ्ट हो जाएगा।
हम्म।
तो नंबर 1, या तो इनको इंटरेस्ट रेट स्टॉप करना पड़ेगा या रिवर्स करना पड़ेगा।
राइट।
अगर रिवर्स करते हैं तो इन्फ्लेशन फिर बढ़नी शुरू हो जाएगी।
हुँ।
तो अब क्या करें?
अब फंस गए।
सही है। हम्म।
अब ये तो हो गई अमेरिका की बात।
हम्म।
कुछ ऐसा ही यूरोप और जापान में हो रहा है।
अच्छा।
जैसे जापान की बात बताता हूँ, जापान में पिछले 20 साल से ज़ीरो परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है।
हम्म। राइट।
और इस बार पहली बार क्या हुआ कि जापान में पिछले 20-25 सालों में इन्फ्लेशन बढ़ के 4% हो गया।
हम्म।
तो वहाँ पर 0.25% गवर्नमेंट रेट सिक्योरिटीज पर मिलता है।
सर उन्होंने वो जीरो परसेंट कैसे मेंटेन किया था वो थोड़ा अ, उसको क्या बोलते हैं उस टर्म को?
सी बेसिकली क्या है, जापान एक ऐसा मुल्क है जिसका जो डेट बर्डन है वो दुनिया में सबसे ज्यादा है।
अच्छा।
उनका जीडीपी जितना है, उनका डेट बर्डन उससे 260% ज्यादा है।
तो वो इकोनॉमी डेंजर में नहीं है फिर भी लोग ऐसा क्यों बोलते हैं जापान की इकोनॉमी अच्छा है?
वो इसलिए वो इसलिए कि उनकी इकोनॉमी बेसिकली डिफ्लेशनरी इकोनॉमी है पिछले 30 साल से।
अच्छा।
उनका GDP growth rate near zero है पिछले 30 साल से।
अच्छा।
बट वो इसलिए मेंटेन कर लेते हैं कि 30 साल पहले वो एक हाई लेवल पर पहुँच गए थे।
Okay okay.
दूसरा, वो बुढ़ों का मुल्क है।
अच्छा।
अब जापान में एवरेज एज 48 साल है, हमारे देश में 28 साल है।
अच्छा ये मुझे पता नहीं था अड़तालीस साल है अरे थे तो।
यस, तो बुढ़ों का मुल्क है, वहाँ वन थर्ड पॉपुलेशन जो है 65 प्लस है।
अच्छा।
तो इसलिए क्या हुआ है कि वहाँ पर कंजम्पशन की डिमांड ही नहीं है,
हम्म। सही है।
तो लोन डिमांड भी पैदा नहीं होती,
हम्म।
तो इन्फ्लेशन भी बिल्ड नहीं होती,
अच्छा तो लोन वहाँ पे लोग कम लेते हैं क्योंकि इतना डिमांड है ही नहीं लोगों को लोग सब लोग लोगों के पास घर वगैरह सब ऑलरेडी मेन तो घर का ही होता है लोन तो तो
है ही नहीं। यूल बी सरप्राइज, जापान के अंदर आठ अस्सी लाख घर खाली पड़े हैं,
अरे बाप रे। <laughs>
अस्सी लाख।
अच्छा।
तो वो एक ऐसी इकोनॉमी है जिसने फुल स्टॉप लगा दिया, बट एक टॉप लेवल पर जाके फुल स्टॉप लगा दिया।
तो पॉपुलेशन कंट्रोल करने के बाद ऐसा हुआ राइट ये ये जो अचीव उन्होंने की।
यस, उनका नेगेटिव, उनका उन, उनके यहाँ नेगेटिव पॉपुलेशन ग्रोथ है।
अच्छा। हम्म।
हम बिल्कुल डिफरेंट कैटेगरी में आते हैं।
हम्म।
अब अमेरिका में,
चाइना में भी सर ऐसे ऐसे ही होने वाला है ना जापान जैसे चाइना में भी पॉपुलेशन डिक्लाइन कर रही है।
हाँ, चाइना भी वैसे ही उसी दिशा में जा रहा है।
हम्म।
अब जापान में 4% इन्फ्लेशन और 0.25 गवर्नमेंट रेट दे रही है, तो वहाँ के जो इन्वेस्टर्स थे उन्होंने वहाँ के बैंकों से पैसा निकाल के, वहाँ के फेडरल सिक्योरिटी से पैसा निकाल के यूएस में डालना शुरू कर दिया।
अच्छा, ओके।
तो उससे क्या हुआ, येन 30% डाउन चला गया पिछले एक साल में।
हम्म।
अब 4% इन्फ्लेशन को कंट्रोल कैसे करें? इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ेगा। अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं तो सोचिए, अगर आप 1% इंटरेस्ट रेट करते हैं, अभी 0.25 है, अगर आप 1% करते हैं तो इसका मतलब क्या है कि आपका डेट बर्डन, जो इंटरेस्ट पेमेंट्स हैं जो आपके बजट में से निकलती हैं, टैक्स रेवेन्यू के हिस्से में से निकलती है, वो 4 गुना बढ़ जाएंगी।
हम्म। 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 राइट।
विच मीन्स कि आपका फिस्कल डेफिसिट इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि आपका करेंसी कोलैप्स हो सकता है।
हम्म, सही है।
इसलिए जापान ने इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाए। अब क्योंकि इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाए तो उनको दूसरा क्राइसिस आ गया कि उनका येन कोलैप्स करना शुरू हो गया।
हम्म।
तो वो दोनों तरफ मरते हैं। अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं तो बजट डेफिसिट इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि कंगाल हो जाएंगे।
हम्म। सही है।
तो घूम फिर के इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना पड़ेगा, पर इन्फ्लेशन पुतिन और यूक्रेन वॉर के कारण आउट ऑफ कंट्रोल हो गई।
हम्म, ये भी किसी ने सोचा नहीं था इतना लंबा चलेगा, काफी लंबा ही चल गया।
ठीक है, अब आ गया यूरोप।
हम्म। हम्म।
यूरोप के अंदर वहां के बैंकों ने बहुत सारा पैसा डेरिवेटिव्स में लगाया हुआ है, जैसे डॉइश बैंक है, क्रेडिट सुइस बैंक है।
ये सीडीएस में लगा है ना?
डेरिवेटिव्स के सीडीएस, उसमें सीडीएस और करेंसी स्वैप एग्रीमेंट ज्यादा आते हैं।
हम्म। अच्छा।
सीडीएस कोलेटरल डेट स्वैप को कहते हैं और करेंसी स्वैप के अंदर करेंसी टू करेंसी आप शेयर करते हैं।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
बट प्रॉब्लम क्या है, ये सारे के सारे जो ट्रेड्स होते हैं ये ट्रेड्स डॉलर के अंदर होते हैं, जिसमें एक रेफरेंस करेंसी डॉलर होती है, दूसरी यूरो हो सकती है, पाउंड हो सकती है, येन हो सकती है, कोई भी हो सकती है, बट एक डॉलर होती है,
से- सेटल किसमें होती है, डॉलर में?
डॉलर में सेटल होती है क्योंकि वो यूरो डॉलर मार्केट है।
अच्छा। अच्छा।
अब जब मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ना शुरू हो गया तो डॉलर शॉर्टेज आ गई।
हम्म।
आपने एक साल का करेंसी स्वैप एग्रीमेंट खरीदा था डॉलर येन का
हम्म।
कि एक साल बाद सेटल कर लेंगे,
हम्म।
बट एक साल बाद डॉलर का जो रेट था वो साढ़े चार परसेंट बढ़ गया,
हम्म।
तो कोलेट्रल मिसमैच हो गया।
राइट।
तो कोलेट्रल मिसमैच जब हुआ तो डू you know दुनिया के अंदर करेंसी स्वैप एग्रीमेंट्स डेली किस लेवल के होते हैं? डेली आठ ट्रिलियन डॉलर।
ट्रिलियंस। हाँ, राइट।
और फॉरेक्स डेरिवेटिव्स का जो साइज है वो हजार ट्रिलियन डॉलर है।
हम्म।
और हजार ट्रिलियन डॉलर में पीछे बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट ने कहा था कि 80 trillion dollar off balance sheet है।
अरे बाप रे, अस्सी ट्रिलियन डॉलर सर।
अस्सी अस्सी trillion dollar off balance sheet हैं, विच मीन कोलेटरल मिसमैच जो हो सकता है वो मिनिमम ढाई से तीन ट्रिलियन डॉलर का डेली बेसिस पर हो सकता है।
हम्म। तो सर ये मीडिया रिपोर्ट क्यों नहीं कर रही है ये सब चीजें उनको, लाइक ये मेरे हिसाब से छुपाई जा रही है सर इन्फॉर्मेशन।
ये मेन स्ट्रीम बिजनेस मीडिया इसको रिपोर्ट नहीं करता है, ये रिसर्चर्स वगैरह ढूंढ के निकालते हैं।
हम्म। हम्म।
अब प्रॉब्लम क्या होती है, ये नॉर्मली नजर नहीं आता क्योंकि जो banking system होता है वो कैश फ्लो मैनेजमेंट सिस्टम होता है। एक तरफ इनफ्लो होता है, एक तरफ आउटफ्लो होता है।
आउटफ्लो होता है, राइट।
जब तक मैच होता रहता है इनफ्लो आउटफ्लो, इक्विलिब्रियम बना, बना रहता है। जब कोलेटरल मिसमैच आता है
हम्म।
तभी ये सामने आता है। जैसे सिलिकॉन वैली के केस में कोलेटरल मिसमैच हुआ,
राइट। हम्म।
जैसे क्रेडिट सुइस के केस में मिसमैच हो रहा है, जैसे जापान में अब मिसमैच हो रहा है।
हम्म।
अब क्या हो रहा है कि ये जो प्रॉब्लम है कि 2008 में तो पांच ट्रिलियन डॉलर छाप के बैंकों में दे दिए थे फेड, फेड ने, पर अब ये प्रॉब्लम यूरो डॉलर मार्केट से जो आ रही है इसका साइज 2008 से भी कई गुना ज्यादा है।
हम्म। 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 अच्छा, तो मतलब मेन प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है यूरो डॉलर के आ, इस मार्केट से, करेंसी स्वैप मार्केट से आ रही है।
इसलिए क्योंकि डॉलर दुनिया का लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट है,
हम्म।
दुनिया की ग्लोबल रिजर्व करेंसी है। बट एक बात हमें समझनी पड़ेगी कि ये नेशनल करेंसी है जो ग्लोबल डोमिनेशन कर रही है। तो या तो आप अपने नेशनल ड्यूटीज को पूरा कर लो,
हम्म। राइट।
रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाते रहो बढ़ाते रहो क्योंकि आपको अमेरिका में इन्फ्लेशन कम करना है, या आप अपनी ग्लोबल ड्यूटीज पूरी कर लो कि वहां पर डॉलर लिक्विडिटी मेंटेन करो।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप दोनों चीजें साथ-साथ नहीं कर सकते। इसको इकोनॉमिक्स की लैंग्वेज में ट्रिफन डिलेमा कहते हैं।
अच्छा,
कि आप या तो नेशनल करेंसी बन सकते हैं या ग्लोबल करेंसी बन सकते हैं, दोनों साथ नहीं बन सकते।
तो ये साथ पे क्यों बने, लाइक पहले रिजर्व करेंसी क्यों बनाई गई इसको फिर?
वो इसलिए कि 1971 में जब गोल्ड स्टैंडर्ड से रिचर्ड निक्सन ने अलविदा कहा था
हम्म।
और सऊदी अरेब को उन्होंने मिलिट्री एग्रीमेंट के साथ ही मना लिया था कि आप ऑयल सिर्फ डॉलर में बेचोगे।
अच्छा।
उसके बाद दुनिया के अंदर मनी का फंडामेंटल एंकर क्या होगा वो गायब हो गया।
हम्म।
1971 तक मनी का एंकर था गोल्ड, पैंतीस डॉलर का एक आउंस ऑफ गोल्ड, ये मनी का एंकर था।
हम्म।
मनी को एक खूंटे से बांध दिया गया था।
हम्म।
1971 के बाद वो खूंटा खुल गया।
हम्म।
तो ये एक बबल की तरह फैलना शुरू हो गया और 50 साल, दो जनरेशन वो फैलता गया फैलता गया।
हम्म।
अब जब ये मिसमैच आ रहा है और मिसमैच का आप सोचिए कि डेरिवेटिव मार्केट 1600 ट्रिलियन डॉलर की है।
हम्म। हम्म। मिसमैच बढ़ भी सकता है टाइम के साथ।
डेरिवेटिव मार्केट क्या? हाँ हाँ ये बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है, but the point here is जब मार्केट के अंदर बिग मूव्स होती हैं और कोलेटरल मिसमैच आता है तो सीरीज ऑफ क्राइसिस आता है,
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि एक बैंक अकेला नहीं होता, एक बैंक के एसेट्स दूसरे बैंक के के लाइबिलिटीज होते हैं, दूसरे के लाइबिलिटी इसके एसेट होते हैं। ये म्यूचुअल होता है, ये इंटर इंटरडिपेंडेंट होता है।
राइट।
तो अब ये मामला यहां तक आ गया है कि अगर क्राइसिस आया तो बचाएगा कौन?
हम्म। हम्म।
डॉलर तो बचाने की स्थिति में है नहीं,
राइट।
यूरो है ही नहीं इस स्थिति में, पहले भी नहीं था, येन भी नहीं है। अब इसके
तो क्राइसिस मतलब क्या क्या क्राइसिस आएगा? लाइक क्राइसिस का डेफिनेशन कैसे, क्या आप बोलते हो उसमें?
क्राइसिस सिंपल सी बात है, अगर अमेरिका क्राइसिस हैंडल करता है तो अमेरिका क्राइसिस कैसे हैंडल करेगा?
हम्म।
अमेरिका दो ट्रिलियन क्या चार ट्रिलियन और छापेगा,
हम्म।
तो जब वो छापेगा तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा,
राइट राइट।
अगर इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो डॉलर की वैल्यू डाउन जाएगी।
तो ये तो मतलब डेस्टिन्ड है कि डॉलर की वैल्यू डाउन होने ही वाली है, लाइक कोई रोक नहीं सकता अभी।
यस यस अब उसमें एक और बहुत बड़ा तूफान आने वाला है जो अभी मैंने डिस्कस नहीं किया है।
हम्म। हम्म।
वो तूफान है ब्रिक्स प्लस देशों का नया करेंसी स्टैंडर्ड. China, Russia, Brazil, Saudi Arab, Iran और इंडिया भी हो सकता है उसमें शामिल हो जाए, जिसमें वो प्लान क्या कर रहे हैं, एक नया स्टैंडर्ड बनाएंगे जिसमें रूल होगा 25 बैरल ऑयल एक आउंस गोल्ड का।
अच्छा। हम्म। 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 इंडिया भी हो सकता। जैसे अभी सऊदी अरेबिया ने बीच में बोला था, वो इसके अंदर ही आता है कि हम अभी यूएस के अलावा अभी ट्रेड करेंगे।
एग्जैक्टली यस, मैं बताता हूं वो क्या कर रहे हैं।
हम्म।
पीछे शंघाई मर्केंटाइल एक्सचेंज के अंदर डॉलर के बजाय उन्होंने ऑयल और गोल्ड के स्वैप्स ट्रेड किए हैं।
अच्छा।
सऊदी अरेब और अब चाइना इस समय बहुत गहरे मिलिट्री और इकोनॉमिक पार्टनरशिप में आ गए हैं और पीछे चाइना ने सऊदी अरेब और ईरान जैसे दो बड़े दुश्मनों को इकट्ठा कर दिया है।
अच्छा।
वो बेसिकली दुनिया को डी डॉलराइज करने की तैयारी में है,
अच्छा, मतलब सही मौका है, ऐसा मौका पहले कभी आया भी नहीं इनके पास।
which means ऐसा कभी नहीं आया।
हम्म।
ये एक बहुत बड़ा ऐसा मौका है जो सौ साल में पहली बार आ रहा है।
हम्म।
अब आप इस सारी भूमिका को जब ध्यान से देखेंगे तो अगर दुनिया डॉलर एग्जिट करेगी तो इसका मतलब है कि वो डॉलर की सिक्योरिटीज, डॉलर के अंदर जो सिक्योरिटीज है उसको सेल आउट करेगी।
हम्म।
जब दुनिया की डॉलर सिक्योरिटीज को सेल आउट होगा तो उसकी वैल्यू डाउन जाएगी, यानी कि कोलेटरल मिसमैच और बढ़ जाएगा।
हम्म।
तो which means ये एक ऐसी स्थिति है जिसके अंदर बड़े-बड़े एसेट्स, बड़े-बड़े बैंक्स और बड़ी-बड़ी करेंसीज जो भी डॉलर डिपेंडेंट मॉनेटरी सिस्टम्स हैं वो कोलैप्स कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और भविष्यवाणी जो बड़े-बड़े मॉनेटरी इकोनॉमिस्ट हैं, जैसे लेसी हंट है या साइमन हंट है या दो तीन और हैं, उनका ये कहना है कि अगले दो तीन सालों में 40 से 50 देशों के फिएट करेंसीज कोलैप्स कर जाएगी।
अच्छा।
दुनिया को डॉलर की बजाय एसेट बैक्ड स्टैंडर्ड बनाना पड़ेगा, जो गोल्ड भी हो सकता है, ऑयल भी हो सकता है या commodity of basket of commodities हो सकता है।
अच्छा, ओके।
अब ये होता है या नहीं होता है, क्योंकि इसके लिए बहुत भारी पॉलिटिकल एग्रीमेंट करना पड़ता है और दुनिया में इस समय इंटरनेशनल लीडरशिप का क्राइसिस है।
हम्म, सही है।
आज कोई नेहरू जैसा हमारे देश में नहीं बैठा हुआ है, या दुनिया के अंदर मान लीजिए फ्रैंकलिन रूजवेल्ट जैसा कोई नहीं बैठा हुआ है, या विंस्टन चर्चिल जैसा कोई नहीं बैठा हुआ जो दुनिया को इकट्ठा कर सके, ऐसी ताकत किसी के पास नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो हम बटे हुए लोग हैं इस समय दुनिया के।
सही बात है।
तो ये जब स्थिति है तो ये सारी की सारी स्थिति फिएट इकोनॉमिक्स की स्थिति है।
हम्म। हम्म।
तो मैं ये कह रहा हूं कि फ्यूचर वॉर फिएट इकोनॉमिक्स और क्रिप्टो इकोनॉमिक्स के बीच में लड़ी जाएगी।
अच्छा, ओके।
जैसे डिफाई क्रिप्टो इकोनॉमिक्स है,
हम्म।
डेक्स क्रिप्टो इकोनॉमिक्स है, वेब थ्री एप्स क्रिप्टो इकोनॉमिक्स है।
हम्म, तो यहाँ पे हम्म। तो मतलब यहाँ पे ऐसा है कि कुछ लोग अपना खुद का तरीका भी ढूंढेंगे कि हम अपने जो पावर है अपने हाथ में चाहते हैं, हम अपने तरीके से अपना फाइनेंस मैनेज करेंगे, तो क्रिप्टो के वे में जाएंगे, क्रिप्टो इकोनॉमिक्स वाला वो एंगल क्रिएट हो जाएगा।
यस, यस। इसका मतलब ये है कि दुनिया के अंदर जो छोटे और बड़े जितने भी डिपॉजिटर्स हैं,
हम्म।
उनके लिए अब सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क ये है कि व्हाट इज वैल्यू.
हम्म।
अगर डॉलर वैल्यू नहीं है तो नेक्स्ट वैल्यूएबल चीज क्या है?
राइट राइट राइट, सही बोल रहे हो।
ये इतना बड़ा सवाल है जो पिछले सौ साल से हमारे सामने नहीं था।
हम्म।
कम से कम पिछले पचास साल से तो हमारे सामने नहीं था। हमें पता था डॉलर वैल्यू है क्योंकि वो लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट है।
हम्म। हम्म।
अब अगर डॉलर वैल्यू नहीं है तो वैल्यू क्या है? मान लीजिए गोल्ड है।
हम्म। हम्म।
गोल्ड की प्रॉब्लम क्या है कि गोल्ड लिमिटेड है।
हम्म।
हम्म। और खत्म हो रहा है, कम हो रहा है अभी।
अगर दुनिया की फ्री दुनिया की फ्री मनी का 10 परसेंट भी गोल्ड के पीछे चल पड़े तो गोल्ड की वैल्यू कम से कम दस हज़ार डॉलर हो जाएगी पर आउंस।
हम्म। हम्म। लेकिन सर इसमें फिर अ, बात वो भी है ना कि जैसे Bitcoin का भी तो सप्लाई लिमिटेड है, तो फिर लोग Bitcoin का क्यों बोलते हैं?
तो अगर सुनो सुनो जे, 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 मैं, मैं क्रिप्टो पर आता हूँ।
हम्म।
तो पहला अगर गोल्ड को गोल्ड का प्राइस एकदम से बढ़ता है पर गोल्ड के अंदर प्रॉब्लम क्या है कि गोल्ड को आप ना पेमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं ना गोल्ड के ऊपर आप कोई फाइनेंशियल एप्लीकेशंस बिल्ड कर सकते हैं।
हम्म। Right, right, right. हम्म।
तो गोल्ड बीसवीं सदी का रिज़र्व करेंसी बन सकता है पर इक्कीसवीं सदी का रिज़र्व करेंसी नहीं बन सकता।
हम्म। Right, right. हम्म।
तो अब ऑप्शन क्या बची? नेक्स्ट गोल्ड लाइक थिंग जो गोल्ड जैसा भी है पर गोल्ड से बेहतर है पेमेंट भी हो सकती है उसके साथ।
हम्म। हम्म।
इंस्टेंट क्लियरिंग एंड सेटलमेंट भी हो सकती है कस्टोडियनशिप रिस्क भी नहीं है थर्ड पार्टी मीडिएटर्स भी इन्वॉल्व नहीं है तो वो क्रिप्टो है जिसमें नंबर वन पर Bitcoin और ईथर आते
हम्म। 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 बट सर इसमें अगेन मुझे ऐसा लगता है कि Bitcoin तो है, बट यहाँ पे सीबीडीसी भी तो वो लोग बना रहे हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता कि वो स्टैंडर्ड पूरा वो चेंज ही कर लेंगे, हम तो सीबीडीसी में ही पूरा मैनेज करेंगे।
हितेश एक बात समझो।
हम्म।
CBDC lender of last resort जो आप जस्ट मिनट मैं आपको दोबारा से आ, वो एक बात समझाता हूँ
हम्म। हम्म।
कि देखिए जब आप करेंसी नोट को यूज़ करते हैं इस पर लिखा हुआ है I promise to pay the bearer sum of hundred rupees कि मैं जिसके पास ये है उसको सौ रुपए देता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है? आज मेरे पास एक भरोसा है कि मेरे पास सौ रुपए हैं, मैं आपको दूँगा तो आपसे सौ रुपए की चीज़ ले सकता हूँ।
हम्म।
ठीक है? ये कैश मेरे हाथ में है, बियरर नोट है।
हम्म। राइट।
पर सीबीडीसी जिस तरह से डिज़ाइन किया जा रहा है, आम आदमी को पता ही नहीं है कि ये बियरर नोट है, नंबर वन।
हम्म। अच्छा। हम्म।
आम आदमी को पता ही नहीं है कि ये यूपीआई और इसमें फ़र्क क्या है।
हम्म। खाली बैकएंड का फर्क है, बाकी चीज सेम ही है।
ठीक है, ये तो आम आदमी को पता है कि उसके हाथ में है, पर उसको सीबीडीसी का पता ही नहीं उसके हाथ में है कि नहीं।
हम्म। हम्म, सही बोल रहे हो।
बट जो क्रिप्टो यूज़र्स है उनको पता है कि उनके वॉलेट में Bitcoin है तो उनका है।
हम्म।
वो मेटामास्क यूज़ करते हैं, ट्रेजर यूज़ करते हैं और बहुत सारे वॉलेट यूज़ करते हैं। तो एक तरफ़ 200 मिलियन क्रिप्टो यूज़र्स की वो क्लास है जिनको सेल्फ कस्टडी का मतलब पता है,
हम्म। हम्म।
और दूसरी तरफ़ वो लोग हैं जिनको पता ही नहीं है कि सेल्फ कस्टडी क्या होती है।
राइट।
अब आम भारतीय सीबीडीसी में क्यों शिफ्ट करेगा और उसको उसको चार या छह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं मिलेगा?
हम्म।
जब बैंक उसको छह परसेंट दे रहा है और सीबीडीसी उसको कुछ नहीं दे रहा, वो क्यों शिफ्ट करेगा?
सही है। हम्म।
इंसेंटिव क्या है?
हम्म।
तो प्रॉब्लम क्या है कि और ऊपर से इन्फ्लेशन से क्या सीबीडीसी बचाता है? आंसर इज नो,
हम्म।
क्योंकि सीबीडीसी के अंदर टोकन इकोनॉमिक्स का कोई ओपन रिसर्च पेपर ही नहीं है, कोई ओपन कॉन्स्टिट्यूशनल व्हाइट पेपर ही नहीं है।
सीबीडीसी तो डिजिटल फिएट ही हो गया, फिएट का ही डिजिटल वर्जन हो गया।
Exactly exactly.
हम्म।
तो अब प्रॉब्लम ये है कि आम जनता को सीबीडीसी समझाना कि वो यूपीआई से डिफरेंट कैसा है, इतना मुश्किल काम है
हम्म।
कि ये किसी भी देश में करना प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है। ये चाइना में हो सकता है क्योंकि क्योंकि वहां डिजिटल डिक्टेटरशिप है, पर बाकी देशों में नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म। तो चाइना ने वो क्यों किया, लाइक आपको क्या लगता है कि चाइना ने इतना क्यों फोकस किया सीबीडीसी पे वहाँ पे, इतने अर्ली फोकस पे?
वो वो इसलिए कि चाइना को, चाइना ने नंबर, उसने केवल सीबीडीसी ही नहीं किया, उसने पिछले 20 सालों से गूगल को, फेसबुक को, अमेज़न को घुसने नहीं दिया।
हम्म।
उन्होंने एक डिजिटल सिटी बना लिया है जिसके बाहर चाइना का सिटीजन नहीं जा सकता।
हम्म।
उन्होंने ना Bitcoin को घुसने दिया, ना फेसबुक को, ना गूगल को, किसी को घुसने ही नहीं दिया। तो अब सारे सिटीजन्स का जो डेटा है वो चाइनीज गवर्नमेंट के पास है।
हम्म। अच्छा, ओके।
उनके पास दो ऐप्स हैं, एक वीचैट है और एक अलीपे है।
हम्म।
तो दो ही ऐप्स हैं जहां पर वो सारी की सारी मैसेजिंग भी होती है, सारी की सारी पेमेंट्स भी होती हैं।
हम्म।
तो वो सारा का सारा डेटा मोनोपोली जो है वहां की सरकार के पास है।
हम्म।
तो अब वहां का जो नागरिक है वो सरकार के इधर उधर नहीं जा सकता, उसे वही करना पड़ेगा जो सरकार कहेगी।
हम्म। तो यहाँ पे सर अगर वो होता है जैसे आप बता रहे हो कि ये अलायंस में आके चाइना, सऊदी अरेबिया ये स्टैंडर्ड फॉर्म कर सकते हैं, तो उस केस में तो चाइना ट्राई करेगा ना कि डिजिटल युआन को ही वो लोग आगे लेके आए या फिर
यस यस, चाइना तो इस समय इतनी ताकतवर सिचुएशन में है। चाइना ने एक और काम किया हो जिसके बारे में लोग बात नहीं करते।
हम्म।
चाइना ने अफ्रीका, एशिया और लैटिन अमेरिका के 80 गरीब देशों को 6 ट्रिलियन डॉलर के लोन दिए हुए हैं।
हम्म। Right, right. हम्म।
अगर चाइना उनको कह दे कि आप डिजिटल युआन को अपना सेकंड लीगल टेंडर मान लो, हम आपके सारे लोन माफ कर देंगे,
हम्म। हम्म। वो करेगा, वो करेगा।
तो वो 80 तो 80 देश एक सेंट्रलाइज्ड करेंसी को अपना सेकंड लीगल टेंडर मान लेंगे।
हम्म। हम्म, मुझे मुझे लगता है कि चाइना का ऐसा है कि डिजिटल युआन को रिजर्व करेंसी बनाना है, उसका फोकस यही है।
एग्जैक्टली। बट अगर वो ऐसा करता है तो भारत के लिए ये बहुत बड़ा क्राइसिस हो जाएगा।
हम्म।
अब पहले उन्होंने डॉलर को बाप बनाना पड़ा था,
हम्म। हम्म।
अब जब दुनिया की आधी पॉपुलेशन डिजिटल युआन यूज करेगी तो उनको हो, और सऊदी अरब अगर मान लीजिए कहे कि हमें डिजिटल युआन में पेमेंट करो तो भारत क्या कर लेगा?
हम्म।
तो उनको हो सकता है कि डिजिटल युआन को यानी कि चाइना को अपना बाप बनाना पड़ जाए।
ओके। तो यहाँ पे सर पॉसिबिलिटी है कि अगर डॉलर, अगर सपोज डॉलर तो एंड होने ही वाला है थोड़े टाइम के बाद, तो व्हाट इज नेक्स्ट?
और
तो व्हाट इज नेक्स्ट में एक तो डिजिटल युआन हो सकता है या फिर सेकंड।
सी, यहाँ पर अब मैं लेके आता हूं बालाजी को।
हम्म, राइट, हम्म।
बालाजी ने कहा है कि अगले 50 सालों के लिए दुनिया के पास तीन ऑप्शंस हैं।
हम्म।
एक डॉलर ऑप्शन,
हम्म।
एक डिजिटल युआन ऑप्शन और तीसरी Bitcoin ऑप्शन।
हम्म। अच्छा, ओके ओके ओके। गोल्ड है ही नहीं, गोल्ड तो भूल ही जाओ।
अब चौथी कोई ऑप्शन नहीं है।
हम्म, ठीक है।
अब ये दुनिया को फैसला करना है कि इन तीनों में से कौन सी वो पिक करें।
हम्म। हम्म, सही है यार, ये तो सही है।
तो बालाजी ने, स्ट्रेटेजिक थिंकर है वो, उसने कहा है कि दुनिया वालों, अब भाग के जाने का स्कोप इन तीनों में से एक ही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
डॉलर में जाओगे तो भी मरोगे,
हम्म, सही है।
युआन में जाओगे तो भी मरोगे,
हम्म।
क्रिप्टो में आओगे तो वॉलेटिलिटी जरूर है, बट कस्टडी आपके हाथ में है,
हम्म। हम्म, सही है।
डेटा प्राइवेसी आपके हाथ में है, मॉनेटरी सॉवरेनिटी आपके हाथ में है।
हम्म।
तो अब वो कह रहा है कि ये रैशनल आर्गुमेंट का मसला नहीं है, ये एग्जिस्टेंशियल बिलीफ का मसला है।
बिलीफ का मसला है, सही है। हम्म।
तो इसलिए उसने ये बेट लगा दी कि मैं आपको वन मिलियन डॉलर का बिट दूंगा Bitcoin.
हम्म।
अब सवाल ये है कि रैशनल लेवल पर देखा जाए तो इतनी ग्रोथ तो हो ही नहीं सकती,
हो ही नहीं सकती, right।
But Balaji rational argument के पीछे है ही नहीं,
हम्म, अवेयरनेस, मेरे को लगता है अवेयरनेस के पीछे वो।
वो अवेयरनेस और लार्जर पिक्चर दिखाना चाहता है आपको।
हम्म, राइट।
और लार्जर पिक्चर है कि तीन ही रास्ते बचे हैं, डिजिटल युआन, डॉलर और Bitcoin और क्रिप्टो।
हम्म। हम्म, सही बोल रहे हो।
तो तीनों में से एक रास्ता आपको चुनना ही पड़ेगा, चाहे आप हंस के चूज करो या रो के चूज करो। अभी तो ऑप्शन है कि हंस के चूज कर सकते हो।
हम्म।
आप आज के आपके पास सत्ताईस हजार डॉलर का Bitcoin खरीदने की ऑप्शन है।
हम्म।
अगर साल बाद ये पांच लाख डॉलर का हो गया तो आप रोके खरीदोगे Bitcoin.
हम्म। Right right right. Sir इसमें ये भी है ना, जैसे मतलब मैंने एक और कॉन्टेक्स्ट ये समझा कि आ, उसने बोला कि अगर Hyperinflation होगा तो वैसे भी चीजों की प्राइस बढ़ने वाली है, तो उस एंगल पे भी तो Bitcoin की प्राइस बढ़ सकती है, लाइक वो भी तो उसका एंगल हो सकता है।
तो ये केवल Bitcoin का प्राइस ही नहीं बढ़ेगा, दुनिया की टॉप हंड्रेड क्रिप्टो करेंसीज का प्राइस अगले एक साल में 10 से 20 गुना बड़े आराम से जा सकता है।
सबका ही बढ़ेगा। हम्म। हम्म।
प्रॉब्लम यहाँ पर सिर्फ ये नहीं है, प्रॉब्लम यहाँ पर ये है कि हमें अब ये मानना पड़ेगा कि पिछले जो तीन बूम्स आए थे 2012-13, 2016-17 और 2020-21, ये आए थे और बाद में बस्ट आया था।
हम्म। हम्म।
बस्ट इसलिए आया था कि आपके पास डॉलर की ऑप्शन थी।
हम्म। थी, राइट, राइट, राइट।
अब जो बूम आएगा उसमें आपके पास वापस डॉलर में जाने की या युआन में जाने की ऑप्शन ही नहीं है।
हम्म। नहीं होगी, राइट, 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 सही बोल रहे हो।
अब जब आप इसमें आओगे तो आपके पास एग्जिट का ऑप्शन नहीं है। अब आप रैशनल सोचिए, सोच के मत आओ कि यार दस लाख दस गुना कर लेंगे, पचास गुना कर लेंगे।
हम्म।
अब आपको इसको क्रिप्टो इकोनॉमिक बिलीफ सिस्टम में मानना पड़ेगा।
हम्म। सही बोल रहे हो। तो इस पे Bitcoin और इथेरियम ही मेनली, तो ये दो कॉइन ही कह सकते हैं इसमें जिसपे आई थिंक
नहीं, केवल केवल Bitcoin और इथेरियम ही नहीं है, उसमें जो दूसरे कॉइन्स आते हैं उसमें बाइनेंस आता है, उसमें पॉलीगॉन आता है, कॉस्मोस आता है, आवे आएगा, उसमें पोल्का डॉट आएगा, उसमें सोलाना आएगा, उसमें कम से कम टॉप हंड्रेड कॉइन्स आएँगे।
हम्म। हम्म। अच्छा, अच्छा, अच्छा।
तो इसलिए ये एक ऐसी स्थिति है जिसमें मैं कह रहा हूँ कि लड़ाई क्रिप्टो इकोनॉमिक्स और फिएट इकोनॉमिक्स की है।
हम्म। तो सर इसमें गवर्नमेंट्स तो यही ट्राई करेगी ना कि कभी Bitcoin और इसका अडॉप्शन हो ही नहीं। वो ट्राई करेगी कि जैसे अभी भी कर रहे हैं, रेगुलेशन ला रहे हैं, लोगों को डरा भी रहे कि ये चीज़ अच्छी नहीं है, ये आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली उनको भी पता है कि लोगों को जब पता चल गया, अवेयरनेस इतनी होगी तो लोग क्यों चूज करेंगे, उनको क्यों चूज करेंगे जब उनको बेटर अल्टरनेटिव मिल रहा है।
Hitesh, the point here is कि गवर्नमेंट्स जो भी अभी कर रही हैं क्रिप्टो के खिलाफ, वो उसके पीछे कोई जियोपॉलिटिकल या जियो इकोनॉमिक अंडरस्टैंडिंग अभी नहीं है।
हम्म।
पर अगले कुछ महीनों में जब ये बड़ा क्राइसिस सामने आएगा और भारत की सरकार को नजर आएगा कि या तो डॉलर को बाप बना के रखे या युआन को बाप बनाना पड़ेगा, भारत सरकार दोनों में से कुछ भी नहीं करने वाली।
राइट। हम्म। राइट। हम्म, अच्छा।
तो उनके पास क्रिप्टो को दोस्त बनाने के अलावा कोई चारा नहीं होगा। और ये ऑप्शन ब्राजील भी लेगा, अर्जेंटीना भी लेगा, इंडोनेशिया भी लेगा, टर्की भी लेगा और बहुत सारे कंट्रीज लेंगे। Which means कि ये नॉन अलाइंड नेशंस का एक नया इकोसिस्टम बनेगा और भारत को कोशिश करनी चाहिए उसके अंदर लीडरशिप लेने की, जिसके लिए मैं on chain sovereign currency framework दे रहा हूँ कि भारत को स्टेक बेस्ड करेंसी सिस्टम्स बनाने चाहिए मेकर डाओ की तरह, जहाँ पर गोल्ड, लैंड, डेटा और केयर आर यूनिट हमारे नए स्टैंडर्ड्स बने।
हम्म। हम्म।
हम्म।
ये एक ऐसी
कैसे कैसे रहेगा सर वो थोड़ा एक- थोड़ा आप उसका उसके बारे में बताइए तो जो आप आपने डिजाइन किया हो।
जैसे जैसे री आप मेकर डाओ में जाओ, वहाँ ईथर जमा कराओ, उसके बदले में आप डाई ले लेते हो।
हम्म।
66 परसेंट। मैं ये कह रहा हूँ कि भारत में तेलंगाना में आपका फ्लैट है हैदराबाद में एक करोड़ का, आप उसको एनएफटी में कब तब्दील करो और मेकर डाओ का रियल एस्टेट वर्जन बना दो।
हम्म। अच्छा, ओके। हम्म।
और वहाँ पर एनएफटी डिपॉजिट कर दिया और हर एरिया का सर्कल रेट होता है, सर्कल रेट से आपको प्राइस फीड मिल जाएगा।
हम्म।
रूल बना दो कि कोई भी बंदा अपना फ्लैट डिपॉजिट करा के 66 परसेंट तक लिक्विडिटी ले सकता है।
हम्म। हम्म, ये तो काफी सही है यार, काफी अच्छा आइडिया है।
तो 66 परसेंट लिक्विडिटी जब आप लेंगे, मान लीजिए आपने 50 परसेंट पचास लाख रुपए लिया, उस 50 लाख के दो हिस्से कर दो, दो परसेंट जो है, एक परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट को रेवेन्यू चला जाए, दो पर, एक परसेंट स्टेट गवर्नमेंट को चला जाए, तो ये साइनरेज और टैक्स रेवेन्यू इकट्ठा हो गया,
हम्म। हम्म। हम्म।
हर साल आना शुरू हो जाए। तो सोचिए, दुकानदार भी अपनी प्रॉपर्टी से लिक्विडिटी बना सकता है, किसान भी बना सकता है, और जिसका अपना फ्लैट है वो भी बना सकता है।
सही है। हम्म।
तो आपको बैंक में जाके 15 परसेंट के ऊपर लोन लेने की जरूरत ही नहीं है। आप on chain sovereign currency framework के जरिए तेलंगाना या भारत सरकार जो भी ऑन चेन सॉवरेन करेंसी बनाओगे, उससे आपकी इंटरेस्ट कॉस्ट कम होएगी और इन्फ्लेशन कम होएगी।
हम्म।
आप यही काम गोल्ड बैंक के जरिए गोल्ड बेस्ड स्टेक सिस्टम कर सकते हैं, इंडिया गोल्ड डॉलर बना सकते हैं, इंडिया लैंड डॉलर बना सकते हैं, इंडिया डाटा डॉलर बना सकते हैं।
हम्म। राइट।
मैं ये कह रहा हूँ कि भारत की संसद और भारत की 27 विधान उनतीस विधानसभाओं को इकट्ठा होके on chain sovereign currency framework को एक्सेप्ट करना चाहिए और भारत के लीगल टेंडर फ्रेमवर्क को डुअल लीगल टेंडर में चेंज करना चाहिए।
hmm.
एक आईएनआर रहे और एक ऑन चेन सॉवरेन करेंसी हो जाए।
हम्म। राइट।
ये आज हम हंस के कर सकते हैं, पर जो स्थिति बन रही है, अगर आज हमने नहीं किया तो दो साल बाद हमें रोके करना पड़ेगा।
हम्म। सही है।
क्योंकि या तो डॉलर से हम मात खाएँगे या हम चाइनीज युआन से जूते खाएँगे, अगर हमने अपने पैरों पर खड़ा होना नहीं सीखा।
हम्म। हम्म। सही बोल रहे हो, सही बात है।
हमारे पास क्रिप्टो को दोस्त बनाने के अलावा कोई चारा नहीं है। मुझे समझ नहीं आता कि हमारी भारत सरकार, हमारी पीएमओ पॉलीगॉन में संदीप नैनवाल को एक फोन करके अगर ये कहे कि आप पॉलीगॉन के ऊपर हमारा on chain sovereign currency framework design करके दो,
हम्म।
हम आपको टोटल लीगल प्रोटेक्शन देते हैं।
हम्म।
आप जेड के ईवीएम के ऊपर भारत का इंडियन लैंड डॉलर डिजाइन करो, मुझे नहीं लगता कि संदीप नैलवाल को सात दिन से ज्यादा लगेंगे इसको डिजाइन करने में।
हम्म। हम्म, सही बोल रहे हो आप। हम्म।
बना बनाया कोड है, वहां पर ईथर की बजाय आपको एनएफटी डालना है, ईआरसी ट्वेंटी की बजाय वहां पर आपको ईआरसी सेवन ट्वेंटी वन डालना है।
हम्म। एनएफटी डालना। हम्म, एटलीस्ट पायलट रन तो कर सकते हैं मेरे हिसाब से, एक बार ट्राई कर सकते हैं।
बड़े आराम से कर सकते, बड़े आराम से कर सकते।
हम्म।
और हिंदुस्तान में मेरे हिसाब से दुनिया के highest number of blockchain developers बैठे हैं।
हम्म, सही है।
इतने बड़े टैलेंट के बावजूद हम इधर पहले डॉलर से हम कहां से, मैं जब उन्नीस सौ इक्यानवे में जब मैंने होश संभाला था इकोनॉमिक स्टूडेंट, इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट होने के नाते, तो आठ, उन्नीस सौ नब्बे में आठ रुपए का डॉलर था भाई,
हम्म। अच्छा। <laughs> स- ओके।
आठ रुपए का। आज तिरासी रुपए का डॉलर है।
हम्म।
और इस, इन तीस सालों में डॉलर की वैल्यू डाउन गई है। तो हम एक डेप्रिशिएटिंग करेंसी के सामने हम और डेप्रिशिएट हुए हैं।
हम्म।
तो सोचो
हम्म।
हमारी चॉइसेस कैसी रही हैं। मैं ये कह रहा हूं कि पब्लिक ब्लॉकचेन्स हमारी दोस्त हैं,
हम्म। हम्म।
हमें उस, उस चीज को एनेबल करना है। और हिंदुस्तान के अंदर वेब थ्री एंटरप्रेन्योर्स और वेब थ्री डेवलपर्स की जो इतनी बड़ी पॉपुलेशन है उसको अपनी ताकत बनाना चाहिए। जबकि हमारी सरकार उल्टा करती है, थर्टी परसेंट टैक्स लगा दिया, एक परसेंट टीडीएस लगता है, सारी क्रिप्टो बिजनेस को पीएमएल में डाल दिया।
हम्म।
अरे कितना डराओगे भाई, बच्चे की जान लोगे क्या?
हम्म। वही कर रहे हैं तो आजकल। <laughs> बट सर ये उनका ऐसा माइंडसेट क्यों बना, आपको क्या लगता है वो इतना नेगेटिव क्यों है क्रिप्टो के लिए?
जबकि वो इसलिए देखो, ये बिल्कुल इसको ना थोड़ा तीस साल पीछे जाके देखो।
हम्म।
मुझे याद है जब हम बीएसएनएल से फोन लेते थे तो बीएसएनएल तब चार हजार रुपए का फोन देता था उन्नीस सौ पचासी छियासी के अंदर, चार हजार रुपए का।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फोन तीन साल बाद आपको लगता था डिले वेटिंग के बाद, और उसके बाद भी जो लाइनमैन फोन लगाने आता था वो पांच सौ रुपया रिश्वत लेता था।
हम्म। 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 राइट।
तो उस समय जो बीएसएनएल था उसको लगता था कि मैं मतलब भगवान हूं।
हम्म।
मोबाइल टेलीफोन ही आई
हम्म।
और देखो आज बीएसएनएल का क्या हाल हुआ।
सही है।
प्रॉब्लम यहां पर यह है कि हम क्रिप्टो के लोग हिंदुस्तान की पॉलिटिकल क्लास से बात करने की बजाय हिंदुस्तान के आरबीआई या रेगुलेटर से बात करते रहते हैं।
हम्म।
और आरबीआई जो है वो बेसिकली बीएसएनएल जैसी ही एक ब्यूरोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर बुड्ढों का राज है।
Right, right, right.
उनको लगता है कि उनकी मोनोपोली है, जबकि मेरी भविष्यवाणी ये है कि अगले बीस सालों में आरबीआई बीएसएनएल ऑफ मनी बन जाएगा।
हम्म। हम्म।
बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है।
प्रॉब्लम यहाँ पर ये है कि हिंदुस्तान के अंदर एक्सचेंजों को, हिंदुस्तान के अंदर वेब थ्री एंटरप्रेन्योर्स को आरबीआई से बात करने की कोई जरूरत नहीं है। उनको पीएमओ से बात करनी चाहिए, उनको फाइनेंस मिनिस्ट्री से बात करनी चाहिए, उनको हिंदुस्तान की कांग्रेस पार्टी, आप पार्टी, बीआरएस पार्टी, जेडीयू, इनसे बात करनी चाहिए डायरेक्ट,
हम्म।
क्योंकि वो लॉन्ग टर्म सोच सकते हैं। डिसीजन मेकिंग असल में उनके हाथ में है, वो स्टेट लेजिस्लेचर और सेंट्रल पार्लियामेंट को कंट्रोल करते हैं।
बट वो भी तो नेगेटिव ही है ना, एफएम वगैरह, पीएम।
नहीं, नहीं, हिंदुस्तान के आप, आप ऐसा करिए, टीआरएस के किसी पॉलिटिशियन से बात करके देखिए, आप चंद्रबाबू नायडू से बात करके देखिए,
हम्म। हाँ, राइट, राइट। हम्म।
हो, हो ही नहीं। आप, आप बेसिकली कर्नाटका के अंदर किसी पॉलिटिशियन से बात करिए जो क्रिप्टो के खिलाफ बोलता हो, नहीं होगा।
हम्म। हम्म, कर्नाटका में नहीं है, सही बोल रहे हो आप, साउथ में नहीं है इवन।
आप महाराष्ट्र में चले जाइए, वहां भी नहीं बात करेंगे।
हम्म।
आप गुजरात में चले जाइए, आप सोचिए गिफ्ट सिटी क्यों बनाया गया था?
हम्म। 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 गिफ्ट सिटी तो I think बिजनेस को प्रमोट करने के लिए।
गिफ्ट सिटी को दूसरा लंदन बनाने की तैयारी चल रही है।
हम्म, हम्म।
क्यों चल रही है भाई? अगर वहां क्रिप्टोज को बैन कर देंगे तो वो कैसे नया लंदन बनेगा?
हम्म। सही है।
प्रॉब्लम ये है कि हमने अपने पॉलिटिकल क्लास को उतना एंगेज ही नहीं किया है।
हम्म।
आप मुझे बताइए कितने पॉडकास्ट हैं जहां पर हिंदुस्तान के पॉलिटिशियंस ने क्रिप्टो के बारे में बात की है हिंदुस्तान में?
नहीं है, मैं मैं ट्राई करूंगा बुलाने की किसी को तो। <laughs> बट बुलाना चाहिए, सही बोल रहे हैं आप।
बिल्कुल करना चाहिए।
हम्म।
तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि हमें अपनी अप्रोच आरबीआई सेंट्रिक करने की बजाय ऑन चेन सॉवरेन करेंसी और स्टेट लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट के अंदर जो रिप्रेजेंटेटिव्स है उनसे बात करनी चाहिए।
हम्म। नहीं, सही बोल रहे हो सर, सही बोल रहे हो, बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पे सर वो हम्म।
क्योंकि जो क्राइसिस आ रहा क्राइसिस आ रहा है ये पिछली एक सदी का सबसे बड़ा क्राइसिस है।
हम्म। और इससे आने वाले टाइम के पूरा ऐसे बोलते हैं ना कि अ, हर एक सौ साल में दस साल ऐसे होते हैं जो आने वाले नब्बे साल का पूरा फ्यूचर डिसाइड करता है।
ये वही है।
ये वही दस साल है। राइट राइट, सही है, सही है, सही है। तो सर इसमें जैसे Hyperinflation के ऊपर आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? जैसे जैसे ये तो है कि इन्फ्लेशन रेट वापस बढ़ेगी, अभी टू ट्रिलियन इकोनॉमी आया, इकोनॉमी में आया है, तो वो इन्फ्लेशन रेट इन्फ्लेशन रेट कितनी ज़्यादा बढ़ सकती है आपके हिसाब से रियलिस्टिकली?
देखो, आप इसको ना थोड़ा सा छोटे कंट्री से शुरू करो।
हम्म।
अगर आप पाकिस्तान को देखोगे पिछले पांच साल में, पांच साल पहले पचासी रुपए का डॉलर था वहां पर, पाकिस्तानी रुपए पचासी का एक डॉलर था, आज दो सौ पैंसठ का है।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
यानी कि साठ से सत्तर परसेंट एनुअल इन्फ्लेशन है वहां पर।
अच्छा।
उसी तरह से श्रीलंका में चले जाइए तो वहां भी साठ परसेंट के साथ एनुअल इन्फ्लेशन है।
हम्म।
यही सीरिया में चले जाएं तो 80 परसेंट एनुअल इन्फ्लेशन है पिछले चार पांच सालों से।
तो वो Hyperinflation में आता है ये ये वाला रेंज 50?
ये सारा Hyperinflation है।
अच्छा।
10 परसेंट बीस परसेंट से ऊपर की जो भी इन्फ्लेशन होती है वो Hyperinflation होती है।
अच्छा, ओके, ओके। हम्म।
अब फैक्ट ऑफ लाइफ ये है कि Hyperinflation छोटे कंट्रीज के अंदर ऑलरेडी आ चुका है,
हम्म।
पर उनकी खबर नहीं बाहर आती क्योंकि वो गरीब है।
सही है। हम्म।
इंटरनेशनल बिजनेस मीडिया उसको डेड, उनको डेड कंट्रीज डिक्लेयर कर देता है। दो चार न्यूज आती है शुरू शुरू, उसके बाद वो भी नहीं आती।
हम्म। हम्म।
जैसे पाकिस्तान और श्रीलंका में कुछ सुधरा तो नहीं है पर उसकी न्यूज ही नहीं आती। जैसे टर्की के अंदर अर्थक्वेक के बाद की कोई न्यूज ही नहीं है।
हम्म, सही है।
So fact similarly Brazil Argentina में भी इन्फ्लेशन है, उसकी इकोनॉमिक न्यूज नहीं आती।
हम्म।
फैक्ट ऑफ मैटर ये है कि दुनिया के 50 से ज्यादा कंट्रीज में Hyperinflation ऑलरेडी आ चुका है।
अच्छा।
और अब ये जो डॉलर क्राइसिस आएगा, इस यही Hyperinflation जो छोटे कंट्रीज में है, अब ये अमेरिका और यूरोप और बाकी कंट्रीज में भी आएगा।
हम्म।
और डी डॉलराइजेशन ये क्राइसिस और बढ़ेगा।
तो उस केस पे सर रिसे- वो हो जाएगा, डिप्रेशन पीरियड आ जाएगा मेरे को लग रहा है, जॉब भी चलेगी जाएगी, सब होगा।
ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स। और ऊपर से ये जो चैट जीपीटी फोर वाला मामला आया है, अनएम्प्लॉयमेंट क्राइसिस भी बहुत बढ़ेगा, करेंसी क्राइसिस बढ़ेगा। ये एक, ये देखिए, ये मोमेंट है क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन का,
हम्म।
बट क्रिएटिविटी का चुनाव हम करते हैं कि नहीं, ये हम पर है।
हम्म।
इसीलिए मैं बार-बार कह रहा हूं कि ये अगले दस साल फिएट इकोनॉमिक्स और क्रिप्टो इकोनॉमिक्स के बीच की लड़ाई है, जिसमें क्रिप्टो इकोनॉमिक्स जीतेगा ही जीतेगा।
हम्म।
वो फर्क यहां ये है कि क्रिप्टो इकोनॉमिक्स के अंदर हमारा विश्वास कितनी जल्दी आ, आता है।
हम्म।
जो जितनी जल्दी इसमें आ जाएगा वो उतनी जल्दी बच जाएगा।
तो अभी बालाजी विश्वास डालने का एक काम कर रहा है कि लोगों को इसका विश्वास आया कि ये जो है इस पे आपको बिलीव करना है।
हाँ, वो उसको बस सिंप्लीफाई कर रहा है Bitcoin के प्राइस को वन मिलियन डॉलर के रूप में, पर उसकी जो वो बात कह रहा है कि फ्यूचर इज क्रिप्टोनॉमिक्स।
हम्म। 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 सही है, सही है। तो काफी अच्छा।
जैसे मैं, जैसे जैसे मैं अगर ये सिंपल भाषा में कहूं को हिंदुस्तान के अंदर अगर मुझे टॉप तीन क्रिप्टो इकोनॉमिक्स के टीचर ढूंढने हो तो उन तीनों में तुम्हारा एक नाम है, Hitesh Malviya.
हम्म। हम्म। अच्छा, it's honour sir.
नहीं, देखिए, जो सच है वो सच है, क्योंकि आपको आईआईटी या आईआईएम तो भर्ती करेगी नहीं, क्योंकि वहां पर क्रिप्टो इकोनॉमिक्स पढ़ाया ही नहीं जाता।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब कोई इसके बारे में सोच नहीं रहा था तो Hitesh Malviya को लगा कि यार मुझे सिखाना है दुनिया को।
हम्म।
तो अगर तीन नाम आएँगे तो उसमें एक नाम आएगा काशिफ रजा का, एक नाम आएगा Hitesh Malviya का।
हम्म। हम्म, सबसे ऊपर आपका आएगा सर, सबसे ऊपर आप हो।
वो बात की बात है, ऊपर नीचे तो बात की बात है, बट सवाल ये है कि ये एक ऐसा काम है जिसकी वैल्यू आने वाले समय में लोग कहेंगे कि यार ये वो लोग थे जिन्होंने पहले ये काम किया।
हम्म, सही है सर, thank you sir. <laughs> अ, सही है सर। बाकी ये लाइक अपन ने काफ़ी अच्छा कंक्लूड कर दिया लास्ट में कि क्या उसका बिलीफ है और क्यों इस टाइप से वन मिलियन Bitcoin का टारगेट लेके चल रहा है। मतलब अल्टीमेटली लोगों को ये बताना है कि हमारे पास यही एक सबसे सही तरीका है, Bitcoin is the way. तो सर अभी मेरे हिसाब से क्वेश्चन ले लेते हैं, लाइक मैंने चेक ही नहीं किया कमेंट, मैं बिल्कुल आपसे बिजी था बात करने में, अभी एक एक करके चेक करता हूँ।
श्योर।
और बाकी किसी को कोई भी क्वेश्चन है तो आप पूछ लो, फिर हम एक एक करके पिक करते हैं। ये राजीव सिरवी कह रहा है, कह रहे हैं कि how long will all this circus continue by the government of America?
देखिए, ये सर्कस अभी तो थोड़ी लंबी चलेगी, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जब भी इस तरह का बड़ा क्राइसिस आता है, जैसे जब पाउंड डाउन जा रहा था और डॉलर अप जा रहा था, तो दो वर्ल्ड वॉर्स हुई थी
हम्म।
उस बीच में, एक पूरी जनरेशन का एनर्जी उसमें चला गया था। तो अगर अमेरिका को लगता है कि वो इस क्राइसिस से बचेगा नहीं, तो वो इस क्राइसिस को प्रोलॉन्ग करने की कोशिश करेगा और ताइवान के बहाने चाइना के साथ क्राइसिस को बढ़ाएगा और यूक्रेन के बहाने रशिया को के साथ क्राइसिस को बढ़ाएगा।
अच्छा।
और अगर ये दोनों चीजें होती हैं तो ये फिएट करेंसी क्राइसिस और गहरा हो जाएगा,
हम्म। अच्छा। हम्म। मतलब ये तो होना ही है, फिएट करेंसी तो जाने वाली है।
क्योंकि तब तो तब तो होना, तब तो ये और तब जो नुकसान 10 साल में होना है वो 2 साल में हो जाएगा।
हम्म।
क्योंकि क्रिप्टो इकोनॉमिक्स का सबसे बड़ा गेम क्या है कि कस्टडी आपके हाथ में है, पीयर टू पीयर नेटवर्क आपके हाथ में है, कोई सेंट्रलाइज सर्वर नहीं है जिसका जिसको आप तबाह कर सकते हैं न्यूक्लियर बम डाल के।
हम्म। हम्म।
तो अगर दुनिया Bitcoin या इथीरियम के लेयर टू सॉल्यूशंस में शिफ्ट हो जाती है और सेल्फ कस्टडी के साथ, तो दुनिया को न्यूक्लियर बम से भी कोई खतरा नहीं है।
हम्म। सही है, सही है।
तो प्रॉब्लम यहाँ पर ये है कि आम जनता को ये बात जब समझ में आएगी कि सेल्फ कस्टडी क्या होती है, तो फिर दुनिया इसके पीछे भागना शुरू कर देगी, तो फिर क्रिप्टो करेंसीज के भाव भी बढ़ने शुरू हो जाएँगे, तो हर बंदा चाहेगा कि मैं इसमें एंटर करूँ, तो वो लाइन लगेगी।
हम्म। तो ये सेल्फ कस्टडी के बारे में हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि एक तरफ, हाँ, एक तरफ ये क्राइसिस फिएट करेंसीज का बढ़ता जाएगा और हो सकता है कि ये वॉर्स के अंदर तब्दील हो जाए,
हम्म।
अच्छा।
अगर ये वॉर्स में तब्दील होगा तो इसका मतलब है कि क्रिप्टोनॉमिक्स Bitcoin मिलियन डॉलर क्या, फिर वो टू मिलियन डॉलर भी जा सकता है।
हम्म। और यहाँ पे सब लोग इसलिए अफोर्ड कर पाएंगे क्योंकि सतोशी यूनिट है, तो सतोशी से लाइक जनरली सतोशी से ही लोग ट्रेड करेंगे, फिर उस जैसे अपन इंडियन रुपीस रखते हैं तो सतोशी रखा, रखा करेंगे, वैसा सीन हो जाएगा।
यस यस यस
हम्म, सही है, सही है सर। अ, जयजीत सर भी आज आए थे, मैं आ गया। <laughs> अ, सुनील सर यूपीएससी के लिए कोचिंग करवाते हैं क्या?
<laughs>
मजा आ गया सुन के। <laughs>
चलिए वो सभी, वो कभी और समय, अभी तो नहीं करता हूँ।
What is the solution for all, all these problem? Crypto is the solution, right sir?
Crypto economics is the solution और इसके लिए आप इस तरह के पॉडकास्ट को रेगुलर सुने और उससे अपनी समझ बनाएं और टॉप हंड्रेड क्रिप्टो करेंसीज के अंदर अपना एक पोर्टफोलियो बनाएं। पोर्टफोलियो कैसे बनाते बनाते हैं उसके लिए हितेश से बेहतर आपको कोई नहीं मिलेगा, तो वो आप उससे सीख सकते हैं।
Hmm. Right. Uh, very nice session. Thank you, thank you भाई। कुमा के Bitcoin is end, right? Bitcoin is the end. Bitcoin is the only way. Thank you भाई। Uh, thank you. वह एक डेढ़ महीने में गैस सिलेंडर पचास रुपये बढ़ गया। <laughs>
<laughs> मैं आपकी गगन आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जब मेरी उम्र 20 साल की थी तो मैं पचास रुपए का सिलेंडर लेके आया करता था और मैंने परसों अपने घर में ग्यारह सौ पचास रुपए का सिलेंडर खरीदा है।
हम्म, अच्छा।
तो ये घटने वाला मामला नहीं है।
<laughs> सही है। India data dollars, India data dollars तो I think आपने सब एक बार आप, आप अभी
जो on chain sovereign currency framework की बात कर रहा हूं मैं,
अच्छा अच्छा। R W A, real world asset, R W A का मतलब यही होता है किस पता नहीं।
या जिसमें मैं इंडियन लैंड डॉलर की बात कर रहा हूं। और उसमें केवल यही नहीं होगा, केवल रियल एस्टेट के ही बैक्ड उसके स्टेक पर आप करेंसी ही नहीं डिक्लेयर करेंगे।
अच्छा।
आप do you know, आप जितने भी एनएफटीज हैं, खासकर जो एनएफटी डेरिवेटिव्स प्लेटफॉर्म है और एनएफटी कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं, उनका भी बहुत ब्राइट फ्यूचर है, पर जो एसेट जनता को पसंद है।
हम्म, बट सबसे पहले सर एनएफटी के बारे में अवेयरनेस की काफी जरूरत है इंडिया में। लोग ऐसे ऐसे लोग हैं, अभी रिसेंटली मुझे कुछ ऐसे लोग मिले थे Bitcoin मैक्सी जो एनएफटी को स्कैम बोल रहे थे, सब सीन चल रहा था और लोगों को भी ऐसे वो बता रहे कि एनएफटी स्कैम है, एनएफटी स्कैम है, बट ये वो सबसे ज्यादा आज नीड है।
नो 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 नो
क्रिप्टो का तो फिर भी लोगों को समझ है, बट एनएफटी का जीरो नॉलेज है। और मैं ट्राई करता हूँ एनएफटी के बारे में बात करने की बहुत बार, बट फिर भी मिसिंग है।
हाँ, उसमें उसमें मुझे ऐसा लगता है कि एनएफटी बेस्ड स्टेकिंग मॉडल जो आएंगे वो नेक्स्ट वेव ऑफ डिफाई बनाएंगे।
राइट, बिल्कुल सही है।
उसमें प्रॉब्लम है कि एनएफटी का इवैल्यूएशन कैसे हो, वो एक इतना बड़ा काम है जिसके बारे में लोगों को समझाना, क्योंकि क्रिप्टो इकोनॉमिक्स हितेश एक नया डिसिप्लिन है।
हम्म।
इस डिसिप्लिन की मल्टीपल ब्रांचेस हैं।
हम्म। राइट।
डीफाई एक ब्रांच है, एनएफटी दूसरी ब्रांच है, प्रोटोकॉल कॉइन्स तीसरी ब्रांच है, लेयर टू सोल्यूशन चौथी ब्रांच है, और बहुत कुछ है इसके अंदर।
काफी कुछ है और रोज नई चीज आ रही है।
तो रोज नई चीज आ रही है, तो आपको मतलब ये इतना बड़ा डिसिप्लिन है कि इसके लिए अगर सौ यूनिवर्सिटियां मिलके भी कुछ करें तो कम होगा।
हम्म। बिल्कुल सही कह रहे हो, सही बोल रहे हो सर। और हिमांशी कह रहे हैं कि सर एम वन एम टू क्या है, एक्चुअल में पैसे कैसे प्रिंट होते हैं?
देखिए, मोटा मोटा आप दो किस्म की करेंसीज को याद रख लें, एक एम जीरो और दूसरी एम थ्री। एम जीरो उस करेंसी को कहते हैं जो आरबीआई छापती है करेंसी नोट के रूप में और करेंसी कॉइन के रूप में, जो हिंदुस्तान में इस समय है बत्तीस लाख करोड़, बत्तीस ट्रिलियन। दूसरी होती है एम थ्री, जिसको कहते हैं मनी सप्लाई, जो टोटल मनी सप्लाई हिंदुस्तान में जो पैसे का लेन देन हो रहा है वो क्या है?
अच्छा।
वो है लगभग 250 लाख करोड़, यानी कि 250 ट्रिलियन।
हम्म।
आपके जितने भी बैंकों में लोन घूम रहे हैं, आप मॉर्टगेज लिए हैं, बिजनेस लोन लिए हैं, पर्सनल लोन वगैरह वगैरह, सारे अगर मिला ले जाएं तो 250, यानी कि लगभग पचासी से 90 percent money supply commercial bank create करते हैं और बाकी सेंट्रल बैंक क्रिएट करते हैं।
अच्छा। हम्म। ठीक है।
तो अगर कमर्शियल बैंक के अंदर एनपीए बढ़ना शुरू हो जाए
हम्म।
तो ये करेंसी क्राइसिस आएगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो भी इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जाएगा। बट हिंदुस्तान में प्रॉब्लम इन्फ्लेशन नहीं है।
हम्म।
हिंदुस्तान में प्रॉब्लम ये है कि हिंदुस्तान एक नेट इंपोर्टर कंट्री है।
हम्म, सही बोल रहे हो।
हिंदुस्तान लगभग डेढ़ सौ बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट है। हमारा सबसे बड़ा जो डेफिसिट आता है वो ऑयल के कारण आता है।
हम्म। हम्म।
और हिंदुस्तान डेवलपिंग कंट्री है, हमारी ऑयल के ऊपर डिपेंडेंस हो ही नहीं सकती कम।
हम्म।
विच मीन्स कि ऑयल को अगर हम या तो डॉलर में खरीदेंगे
राइट।
या युआन में खरीदेंगे
हम्म।
या क्रिप्टो में खरीदेंगे,
हम्म, सही है।
क्योंकि सऊदी अरब हमें ये तो कहने वाला नहीं कि आप हमें रुपी दे दो और हम आपसे आपको ऑयल दे देंगे।
हम्म। हम्म।
तो विच मीन्स कि आपको कहीं ना कहीं ग्लोबल लेवल पर अपनी क्रेडिबिलिटी मेंटेन करनी पड़ेगी कि लोग आपकी करेंसी को एक्सेप्ट करें। तो वो आईएनआर तो नहीं हो सकता, वो ऑन चेन सॉवरन करेंसी होगा।
हम्म, तो वो कैसे हो पाएगा?
अगर आपने इंडियन डेटा डॉलर या इंडियन गोल्ड डॉलर या इंडियन लैंड डॉलर जैसा कुछ किया जिसके बैकिंग है,
हम्म। हम्म।
या वो अगर कल को सऊदी अरेबिया ने कह दिया कि हम आपको ऑयल देंगे, पर आप हमें Bitcoin में पे करो, तो भारत सरकार क्या करेगी?
हुँ। हाँ, तो उनको बाय करके देना ही पड़ेगा, वैसे ही होगा।
तो अगर वो बाय करेंगे इंटरनेशनल मार्केट में, अगर आरबीआई Bitcoin बाय करना करने जाएगा तो किस भाव पर उनको Bitcoin मिलेगा?
Bitcoin में बाय करना पड़ेगा। हुँ। हुँ, उस टाइम पे तो महँगा ही होगा जब भी ऐसा सीन होगा तब। <chuckles>
तो सोचिए अगर सेंट्रल बैंक क्रिप्टो बाय करने चलेंगे तो क्रिप्टो का प्राइस कहाँ पहुंचेगा?
हुँ।
देखिए एक बात, बालाजी, आप समझिए कि बालाजी कोई मूर्ख आदमी नहीं है।
हुँ, मतलब ये गेम है। हुँ। हुँ। हुँ, बालाजी नहीं है सर, बालाजी तो सबसे बड़ा thought leader मानता हूँ मैं उसको उसको और नवल को।
उसको उसने बहुत सोच समझ के वन मिलियन डॉलर की ये बेट लगाई है, क्योंकि वो दुनिया को एक लेंस से नहीं देखता, वो मल्टीपल चश्मे लगा के देखता है।
हुँ। हुँ। Right sir.
तो उसने ये सारा एनालिसिस किया है, जो जिसकी मैंने आपको एक छोटी सी रूपरेखा बताई है।
हुँ।
नेटवर्क स्टेट उसने ऐसे ही नहीं लिखी।
हुँ, सर उसका पॉडकास्ट आपने सुना था लेक्स के साथ? मैंने आज ही आज ही देख रहा था, तो काफ़ी चीज़ें बोला उसने डिसेंट्रलाइज्ड सोशल मीडिया की भी उसने बात की थी, कि वो भी होने वाला है अल्टीमेटली। सो वो अमेजिंग पॉडकास्ट जब भी सर आपको टाइम मिले वो लेक्स वाला पॉडकास्ट देखना बहुत लंबा पॉडकास्ट अच्छा देख चुके हो।
नहीं, वो मैं देख चुका हूं। मैं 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 बालाजी की नेटवर्क स्टेट भी पढ़ चुका हूं और अगर कभी मौका मिला तो नेटवर्क स्टेट के ऊपर एक बुक रिव्यू करेंगे।
अच्छा। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, उसपे भी करते हैं। सही है, सही है। अ, तो अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। ये तो ऑब्वियस सी बात है ना कि हर बड़ी चीज़ को रन करने के लिए बहुत बड़े-बड़े जीनियस लोग होते हैं। ठीक है, समझा नहीं क्या क्या बोला ये? अ, फिर कैसे वो लोग इतने लंबे टाइम के लिए कम इंटरेस्ट रेट पे बैंक को कैपिटल इन्वेस्ट कर सकते हैं?
देखिए, एक बात समझिए, अगर सेंट्रल बैंक आपके पीछे खड़ा है तो आप कुछ भी कर सकते हैं।
हुँ।
क्या आज की तारीख में जो सिलिकॉन वैली बैंक के साथ हुआ, आज वहां का जो सीईओ है सिलिकॉन वैली बैंक का, उसने क्राइसिस हिट करने से चार दिन पहले अपने चार लाख चार मिलियन डॉलर के शेयर बेच दिए।
अच्छा। हुँ। हुँ।
क्या ये इनसाइडर ट्रेडिंग नहीं है? क्या उसको जेल के अंदर नहीं होना चाहिए?
हुँ। होना चाहिए, सही है।
ठीक है, पर वो जेल में नहीं गया, क्यों?
हुँ। हुँ।
और ये जो उन्होंने लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज खरीदी थी, तो क्या उनको बीच में पता नहीं चल गया कि ये उनके लॉसेस हो रहे हैं? उनको पता था, पर उनको ये भी पता था कि जब भी क्राइसिस आएगा तो फेडरल रिजर्व आके उनको बचा लेगा।
हुँ। हुँ।
प्रॉब्लम यहां पर ये है कि हमारा दुनिया का, खासकर अमेरिका का जो पूरा banking system है, वो इस मॉरल हैजार्ड पर खड़ा है कि जब भी क्राइसिस आएगा फेड बैठा है बचाने को।
हुँ, फेड बचा लेगा। अच्छा, अच्छा, सही है। <chuckles>
तो उस कारण आप जो मर्जी गलती करें,
हुँ।
आप तो राजा बेटा हैं।
हुँ, सही है।
राजा बेटा जो मर्जी पीछे है तो पीछे मुन, मुन्ना भैया की गलती को बचाने के लिए कालीन भैया बैठे हैं। ये वो मामला हो गया हुआ है।
<chuckles> सही है।
सही है, सही है, मतलब वही सीन है। Means El Salvador will got benefit in future. हाँ, हो सकता है।
Yes, of course.
हम्म, हम्म,
Rather उनको एक और बेनिफिट होने जा रहा है कि अब जब गवर्नमेंट का प्रेशर बढ़ेगा तो जो Bitcoin और क्रिप्टो हॉडलर्स हैं वो सारे के सारे एल सल्वाडोर में जाएँगे,
हम्म,
वो अपनी रेजिडेंसी शिफ्ट करेंगे। जैसे लोग पहले ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इंग्लैंड जाया करते थे, अब लोग एल सल्वाडोर जाएँगे।
हम्म,
तो छोटे कंट्रीज क्या होंगे जहाँ जो जहाँ पर टूरिज्म का पोटेंशियल है, वो अपने आप को क्रिप्टो फ्रेंडली घोषित कर देंगे और डिजिटल नोमैड वीजा के अंदर वो दुनिया भर के जितने क्रिप्टो इन्वेस्टर्स हैं, क्रिप्टो एंटरप्रेन्योर्स को इनवाइट करेंगे।
हम्म। आपको पता है सर, अभी एनएफटी बेस्ड रेजिडेंसी प्रोग्राम भी लॉन्च किए है कुछ दो तीन छो, छोटी कंट्रीज ने, आइलैंड कंट्रीज ने। आ, ए- एक पलाऊ पलाऊ करके कंट्री है, छोटी आइलैंड कंट्री है, ये एशिया में ही है, उसने एनएफटी लॉन्च किया था, मैंने लिया भी है।
हाँ, होगा ये।
तो लाइक इस टाइप के और भी प्रोग्राम देखने को मिल सकते हैं।
आपको मैं जैसे पीछे ये रीवा नाम की एक नई कंपनी आई है मेटावर्स के अंदर, उन्होंने एक ट्रैवल के लिए, इंटरनेशनल ट्रैवल के लिए कि आपको एक लाख किलोमीटर का अनलिमिटेड ट्रैवल मिलेगा पूरी दुनिया का इंटरनेशनल ट्रैवल, आप ये एनएफटी खरीदो।
हम्म, हम्म, हम्म। सही है, वो तो लेना पड़ेगा सर, शेयर करना मेरे से।
तो, तो सोचिए ना कि लोगों का जो वेब थ्री एंटरप्रेन्योर्स हैं वो अब उनके दिमाग चलने शुरू हो गए हैं और ये मौका है इस वैल्यू को कैप्चर करने का।
हम्म, सही है, सही, काफी सही। और मेरे को लगता है एनएफटी के थ्रू ये सब पॉसिबिलिटी इजी टू कैप्चर हो जाती है, लाइक।
इसीलिए मैं बार-बार कह रहा हूँ कि लड़ाई फिएट करेंसी और क्रिप्टो करेंसी की नहीं है, लड़ाई फिएट इकोनॉमिक्स और क्रिप्टो इकोनॉमिक्स की है।
हम्म, तो इकोनॉमिक्स की है, राइट राइट
जिसके पास दिमाग, इसको समझ में आ गया, वो इसके ऊपर कुछ ना कुछ डिजाइन करके वैल्यू कैप्चर कर सकता है।
राइट राइट, सही बोल रहे हो sir. So why RBI is trying to suppress bitcoin?
देखिए, वो तो मैंने इसका सवाल जवाब पहले ही दे दिया है।
हाँ, जवाब दे दिया, right right. What is the use of two million dollar bitcoin when two million dollar will buy you only one <laughs> egg? Egg, सही है, बात तो सही है। <laughs> तो इसका क्या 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 कहना चाहेगा सर? <laughs>
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जब आप Bitcoin के बारे में सोचें तो सबसे पहले आपको मैं एक मोटी-मोटी सजेशन दे देता हूँ कि आप अपने नेटवर्क के अंदर केवल 10 लोग ऐसे ढूंढ लो जो Bitcoin में पेमेंट एक्सेप्ट करने को तैयार हो, और आप लाइटनिंग नेटवर्क यूज करके अगर आप दस रुपए की भी पेमेंट करना चाहो तो आपको नियर जीरो कॉस्ट पर आप दस रुपए की भी पेमेंट कर सकते हो।
हम्म, जी जी जी। हम्म, राइट।
आप अपनी सोशल लूप ढूंढ लो जहाँ पर Bitcoin एक्सेप्टेबल है, तो आपको दुनिया का कोई क्राइसिस छू नहीं सकता।
हम्म, हम्म, पहले भी लोग ऐसे ही करते थे डील, गोल्ड से पहले बार्टर सिस्टम, मतलब ऐसा वापस कर सकते, क्या दिक्कत है।
आप निकलो।
हम्म।
ओके,
सर बस बस, हाँ, लास्ट लास्ट दो क्वेश्चन ले लेता हूँ मैं, फिर करते हैं।
Hitesh, सो लेट्स
लास्ट लास्ट दो
okay, ठीक है।
मैं सेलेक्ट कर लेता कोई ढंग का क्वेश्चन हो।
अ, अगर all government banking link off कर दे क्रिप्टो से, फिर कैसे बाई करे क्रिप्टो? इनडायरेक्टली क्रिप्टो बंद हो सकता है फिर तो आपस में बाई करेंगे, जैसे अभी सर ने बोला कि आपस में कर सकते हैं पी टू पी।
यस, फिर तो ओटीसी रूट के ज़रिए पी टू पी होगा।
हम्म। सही है सर, सर सही है sir, thank thanks for your time. आज सर के पास थोड़ा सा लाइक अभी लाइक हम वैसे भी एक घंटे का प्लान ही किया था, बट अगली बार सर वापस करते हैं और कुछ और डिस्कस करते हैं, नेटवर्क स्टेट डिस्कस करते हैं, या मीनवाइल कुछ और नई क्राइसिस आती है उसको डिस्कस करते हैं।
श्योर। <laughs> Sure, sure.
Thank you sir, thanks once once again for coming on my show and मजा आया सर आपसे बात करके, हमेशा मजा ही आता है।
बहुत, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। Thank you Hitesh, thank you.
Thank you, thank you sir, thanks everyone. तो thanks everyone for joining this show. I hope आपको ये शो अच्छा लगा होगा, और बाकी अच्छा लगा हो डिस्कशन तो लाइक करो, शेयर करो, इसको थोड़ा फैलाओ, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन जो सर ने शेयर की है इंडिया में कोई शेयर नहीं कर सकता, ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगी तो अच्छा रहेगा। बाकी मिलते हैं अगली बार भी लाइव सेशन करते हैं तो सर को बुलाते हैं और भी अच्छे गेस्ट को बुलाएंगे और करते रहेंगे। Thank you sir, thank you everyone, bye, take care.